हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। आ जाओ बच्चों, जल्दी आ जाओ, हम लोग शुरू करते हैं। आवाज आ रही है बच्चा लोग? आवाज आ रही है बेटा? बोलो। ज्योति वर्मा, राधा पाल, अभिषेक यादव, आवाज आ रही बच्चा? आ जाओ जल्दी, आ जाओ जल्दी, हम लोग शुरू करते हैं। Very good morning, very good morning, very good morning, very good. Voice clear है? गुड। चलें आज का सेशन शुरू करते हैं हम लोग। और सबसे पहले अपने सिंह सर के मुहिम की टैगलाइन के साथ, डॉक्टर बनने का अधिकार सबको और पढ़ने का अधिकार भी सबको, है ना। और इसके अंतर्गत हम लोग काम कर रहे हैं, ठीक है। और हम लोग जो है ना इसके अंतर्गत आज जो चैप्टर पढ़ने वाले हैं उसका नाम है animal kingdom. Animal kingdom की बात तुमसे की जाए तो कुछ पेज नंबर हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं। जैसे कि पिछले सालों में कुछ क्वेश्चंस को अगर देखा जाए तो <clears throat> 2022 की बात करी जाए, देखिए 2022 की बात की जाए तो 2022 में ये क्वेश्चन आया पेज नंबर 1 से, ठीक है। 2022 की बात की जाए तो पेज नंबर 3 से ये क्वेश्चन भी आया हुआ है। तो आप यहाँ पर इस पिरामिड से ये देख सकते हैं कि कौन से ईयर में कौन से क्वेश्चंस आए हुए हैं, कौन से पेज जो है ना वो इंपॉर्टेंट हैं। हर एक पेज को यहाँ पर लिख दिया गया है। आप इस बात को देखें कि मतलब जो है ना page number 1 and page number 3 ये आपके लिए मतलब जो है ना ये 2022 के क्वेश्चन यहाँ से आए थे और आगे आपके पास इसी तरीके का पैटर्न आपको देखने को मिलेगा। हम लोगों ने ये देखा है कि पेज नंबर अगर मैं बात करूं, पेज नंबर इधर आ जाए तो सबसे ज्यादा क्वेश्चन आए हैं 50, 51, 52 और 58। ये पेज नंबर है। और यहां से पेज नंबर की बात करी जाए तो यहां से आपको मैक्सिमम 5 और फिर यहां पर 6, इस तरीके से आप देख सकते हैं 7 क्वेश्चन। तो ऐसे नंबर ऑफ क्वेश्चंस यहां पर पेज नंबर से आए हुए हैं। आप इसे एक बार देख जरूर लीजिएगा। आगे चलते हैं हम लोग। <clears throat> आगे जो है ना हमारा टॉपिक आज का क्या है, animal kingdom. देखो animal kingdom की अगर मैं तुमसे बात करूं, गौर करना, animal kingdom की जब मैं तुमसे बात करूं तो animal kingdom में हमने कहा कि भाई रॉबर्ट मे का एक डेटा था जिसमें डेटा ये कहता है कि लगभग सेवन मिलियन स्पीसीज हो सकती हैं, लेकिन अभी भी हम लोगों ने सिर्फ 1.7 टू 1.8 मिलियन स्पीसीज ही खोज पाई। उसमें से 1.2 मिलियन लगभग जो है ना वो एनिमल्स हैं। तो वहां पर अभी तक ये हुआ है कि अभी तक बहुत सारी स्पीसीज खोजी जानी बाकी है, लेकिन जिसे खोजा गया, जिसे डिस्कवर किया गया, उसका पैटर्न क्या होना चाहिए, तो वो तो आपको लिविंग वर्ल्ड में टैक्सोनॉमी और सिस्टमैटिक्स में बताया गया, लेकिन उन्हें कैसे बांटा गया वो यहाँ पर शुरुआत में थोड़ी सी बात दी गई। उन्होंने ये कहा है कि हमने कुछ लेवल्स को और मतलब जो है ना कुछ बेसिस बनाए जिससे हम क्लासिफिकेशन कर सकते हैं, जिसमें हम लोगों ने छह बेस पर यहाँ पर बात करनी। पहला लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, दूसरी बात करेंगे हम लोग यहाँ पर सिमेट्री की, तीसरी बात करेंगे यहाँ जर्म लेयर की, सीलोम की, सेगमेंटेशन की, नोटोकॉर्ड्स की। यहाँ पर और इस तरीके की मतलब जो है ना बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन को लेकर हम लोग आगे बढ़ेंगे और फिर सारे उन किंगडम को देखना चाहेंगे जो शुरुआत हुई है पोरीफेरा से। पोरीफेरा से शुरुआत होकर हम लोग कॉर्डेटा तक जाएंगे। वेरी गुड मॉर्निंग बेटा, वेरी गुड मॉर्निंग। चलो हम लोग शुरू करते हैं हम लोग तो ठीक है। तो यहां पर अब आपको सबसे पहले धीरे से हम लोगों को क्या शुरू करना है, लेवल ऑफ क्लासिफिकेशन, जिसमें हम बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन के अंतर्गत क्या पढ़ने वाले हैं। देखो लिखा हुआ है कि भैया यहां पर हमें कैसे डिवाइड कर, मतलब जो है ना कैसे बांटना था एनिमल्स को, तो यहां पर अरेंजमेंट ऑफ सेल के बेस पर, body symmetry, nature of coelom, pattern of digestive and circulative and reproductive system, and these are feature use on the basis of animal classification and some of them are described here. यहां पर कुछ हम लोग यहां पर डिस्क्राइब करेंगे, जैसे कि पहला हम डिस्क्राइब करेंगे level of organisation. Level of organisation की बात करी जाए तो आपको पता है सेल से मिलकर टिश्यू बने हुए हैं, टिश्यू से ऑर्गन, ऑर्गन से organ system and organ system से बॉडी बनी हुई है। तो सबसे पहले जो एनिमल्स है उनमें सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन होगा, कुछ में ऑर्गन और टिश्यू लेवल होगा, फिर कुछ में ऑर्गन एंड ऑर्गन सिस्टम होगा, और किसमें ऑर्गन सिस्टम ही होने वाला है। सेलुलर टाइप का body organisation are found in the Porifera, जबकि tissue grade body organisation are found in the Coelenterata and Ctenophora. जबकि अगर मैं बात करूं प्लेटीहेलमिन्थेस की तो ऑर्गन एंड ऑर्गन सिस्टम, हालांकि यहां पर पहले ऑर्गन दिया होगा लेकिन पीछे जो टेबल दिया है वहां पर ऑर्गन सिस्टम भी दिया है। Organ and organ system level का organisation are found in the Platyhelminthes. और एस्केलमिन्थेस के बाद हम आ, जा, आ जाएंगे आगे, तो यहां पर हम बात करेंगे सिर्फ organ system level of organisation की। फिर से सुनो, सेलुलर पोरीफेरा, उसके बाद Coelenterata, Ctenophora, tissue grade. Organ and organ system की बात की जाए तो प्लेटिहेल्मिन्थेस। और अगर मैं बात करूं ऑर्गन सिस्टम लेवल की तो सिर्फ और सिर्फ ऑर्गन सिस्टम लेवल की अगर मैं बात करूं तो उसके आगे से एस्केल्मिन्थेस से लेकर कॉर्डेटा तक की बात की गई। तो दो आपके सिस्टम यहां पर डिस्क्राइब किए गए, पहला डाइजेस्टिव सिस्टम और दूसरा सर्कुलेटरी सिस्टम। डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए उन्होंने यह कहा कि डाइजेस्टिव सिस्टम दो तरह का होगा, एक कंप्लीट और एक इनकम्प्लीट। सबसे पहले इनकम्प्लीट की बात करते हैं। डाइजेस्टिव सिस्टम इनकम्प्लीट टाइप का मतलब यह है कि वहां पर एलिमेंट्री कैनाल बनना तो शुरू हुआ लेकिन उसके सिर्फ एक ही ओपनिंग है। अगर सिंगल ओपनिंग है डाइजेस्टिव सिस्टम की, एलिमेंट्री कैनाल की, तो ऐसे को ब्लाइंड सेक बॉडी प्लान भी कहते हैं और ऐसे को हम इन, इनकम्प्लीट एलिमेंट्री कैनाल भी कहते हैं। तो यहां पर इनकम्प्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम कहां देखने को मिलेगा? इनकम्प्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम आपको पोरीफेरा में देखने को मिल जाएगा, इनकम्प्लीट आपको देखने को मिल जाएगा आपका, हम सीलेंट्रेटा की बात कर लें, इनकम्प्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम की अगर मैं बात करूं तो आपको सीलेंट्रेटा हो गया, टीनोफोरा हो गया, प्लेटीहेल्मिन्थस हो गया। लेकिन कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम की शुरुआत मतलब tube within tube body plan, मतलब दोनों ओपनिंग के साथ एलिमेंट्री कैनाल पाई जाना शुरू हुआ एस्केल्मिन्थेस से, और एस्केल्मिन्थेस से लेकर हम लोग कॉर्डेटा तक गए। ऐसे ही दूसरा सिस्टम एक बताया गया है जिसका नाम है सर्कुलेटरी सिस्टम। सर्कुलेटरी सिस्टम पर भी दो बात की गई, एक ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम और एक क्लोज। हम आपसे कहें कि ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम कहां पाया जाता है, तो आप कहोगे कि ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम का पहले मतलब जानो। मतलब क्या है कि भैया अगर आपका ब्लड, आपका जो फ्लूइड है जिससे न्यूट्रिएंट्स और ऑक्सीजन देने हैं, वो किसी एक कैविटी साइनस में भरा हुआ और उसी में ऑर्गन्स डिप है, तो अगर ऐसे सिस्टम है तो उनसे ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम कहेंगे, और क्लोज उसे कहते हैं जिसमें प्रॉपर ऑर्गन तक ब्लड वेसल्स के द्वारा सप्लाई ब्लड की भेजी जाए। तो ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम मोलस्का, और यहां पर लिखा होगा कि आर्थ्रोपोडा इन मोलस्का में है, लेकिन अगर सच्चाई में बात करी जाए तो आर्थ्रोपोडा में, नॉन सिफेलोपोड मोलस्का में, ट्यूनिकेटा में, उसके अलावा हेमिकॉर्डेटा में और इकाइनोडर्मेटा में। तो आप यहां पर ये याद रखोगे कि यहां पर एक ट्रिक हम बताते हैं, ट्रिक का नाम है एंथे। तो ये एंथे जो ट्रिक है वो आपको ये बताएगी कि ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम इसमें पाया जाता है। Open circulatory system, A for Arthropoda, N for non cephalopod Mollusca, T for Tunicata, H for Hemichordata और ई फॉर इकाइनोडर्मेटा। तो आपसे ये पता जब पूछा जाएगा कि ओपन टाइप का सर्कुलेटरी सिस्टम किसमें है। उसके बाद क्लोज की अगर बात करी जाए तो क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम एक इनवर्टिब्रेट जैसे कि आपके पास अर्थवॉर्म, एनालिडा, और दूसरा अगर मैं कहा जाए कि क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम किसमें, तो आपका आंसर आएगा कॉर्डेटा। तो यहां तक अगर हम आपकी बात करें तो लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन में आप टिश्यू से, सेलुलर से लेकर आप ऑर्गन सिस्टम तक पहुंचे और दो सिस्टम की बात की गई।
जल्दी से हम लोग देख लेते हैं यहाँ पर क्या लिखा हुआ है। यहाँ पर लिखा हुआ है कि भैया सेलुलर ग्रेड का बॉडी ऑर्गेनाइजेशन आपको देखने को मिलेगा और जहाँ पर सेलुलर ग्रेड का बॉडी ऑर्गेनाइजेशन होगा तो वहाँ पर आपको देखने को मिलेगा सेल के बीच में थोड़ा बहुत डिवीजन ऑफ लेबर। जब यूनिसेलुलर सेल थी तो पूरा काम अकेले सेल करती थी, लेकिन जब सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन हुआ तो तब थोड़ा थोड़ा काम बांटना शुरू किया। तो वहीं पे लिखा हुआ है some division of labour occurs in among the cells. Coelenterates arrangement the cell more complex, here the cell performing same function arrangement into the tissue. तो सीलेंट्रेट्स में कैसा बॉडी ऑर्गेनाइजेशन है, टिश्यू लेवल। उसके अलावा उसके आगे अगर हम चलेंगे तो यहाँ पर ऑर्गन लेवल है और ऑर्गन लेवल यहाँ पर प्लेटीहेल्मिन्थेस में लिखा हुआ है। लेकिन बेटा याद रखना, बाहर सबसे एंड में टेबल दी है, वहाँ पर ऑर्गन सिस्टम और ऑर्गन एक साथ प्लेटीहेल्मिन्थेस में दिए हुए। उसके बाद उससे हायर की बात कर रहा है और हायर में वहाँ पर ऑर्गन ने मिलकर ऑर्गन सिस्टम बनाया हुआ है और ऑर्गन सिस्टम आपको देखने को मिलेगा एस्केल्मिन्थेस से आगे, ठीक है। लेकिन यहाँ पर एग्जाम्पल के तौर पर पहले एनिलिडा लिख दिया, ऑर्थोपोडा और मोलस्का लिख दिया है। आगे चलें, देखो यहाँ पर क्या लिख रहे हैं। यहाँ पर यह लिख रहे हैं कि भाई कि इकाइनोडर्म्स में, किसमें, इकाइनोडर्म्स में क्या हुआ है, देखना एक सेकेंड। इकाइनोडर्म्स में, echinoderms and chordata organ have associated form functional system, और इसी को हम कहते हैं ऑर्गन सिस्टम। और ऑर्गन सिस्टम लेवल का बॉडी ऑर्गेनाइजेशन पाया जाना शुरू हुआ। तो ऑर्गन सिस्टम लेवल जो होता है वो डिफर करता है इंडिविजुअल लेवल पर। जैसे कि सबसे पहले डाइजेस्टिव सिस्टम की यहाँ पर बात की गई और डाइजेस्टिव सिस्टम में यहाँ पर कंप्लीट और इनकम्प्लीट की बात की गई, और ऐसे ही सर्कुलेटरी सिस्टम की बात की गई जिसमें हम लोगों ने ओपन और क्लोज की बात की। आप मुझे जवाब दीजिए, ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम क्या मोलस्का में है? जल्दी जवाब दीजिए, ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम क्या मोलस्का में है? उसके अलावा ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम मोलस्का के अलावा क्या आपको पास आर्थ्रोपोडा में है? सारे लोग जल्दी जल्दी जवाब देते जाए। हमने आपसे कहा कि भैया इनकम्प्लीट टाइप का digestive system Coelenterata, Ctenophora, Platyhelminthes में है। बेटा पूरा चैप्टर करना है तो थोड़ी सी स्पीड बढ़ा के रखनी पड़ेगी, कुछ नहीं कर सकते इसमें हम, है ना। सीलेंट्रेटा, टीनोफोरा, प्लेटीहेल्मिन्थेस में है आपका इनकम्प्लीट टाइप का डाइजेस्टिव सिस्टम और कंप्लीट टाइप का digestive system are found in the Aschelminthes to Chordata, ठीक है। आगे चलते हैं। आगे चलने के बाद आपके पास यहाँ पर क्या आता है तो देखेंगे हम लोग यहाँ पर क्या देखने वाले हैं अब सिमेट्री के बारे में।
सिमेट्री क्या होता है? हमने आपसे कहा कि इंडिविजुअल की बॉडी अगर देखी जाए तो अगर उसे किसी प्लेन, ऐसा प्लेन जो सेंट्रल एक्सिस से पास होता हो, अगर ऐसा प्लेन से अगर कोई ऐसा कोई प्लेन लिया जाए, ऐसी कोई एक्सिस ली जाए जिसे सेंट्रल एक्सिस से पास हो और दो इक्वल पार्टों में बट जाए, अगर वो नहीं बट रहा है तो एसिमेट्रिकल है। और अगर वो किसी भी प्लेन से जो सेंट्रल एक्सिस से पास होती है Animal दो इक्वल पार्टों में बट जाता है, तो ऐसे को हम कहते हैं रेडियल सिमेट्रिकल। और अगर सिर्फ एक ही प्लेन से वो दो इक्वल पार्टों में बंटता है तो उसे हम कहते हैं बायलेटरल सिमेट्रिकल। तो आपसे समझना पड़ेगा symmetry are of two type, एक एसिमेट्रिकल एक सिमेट्रिकल। एसिमेट्रिकल मतलब वो किसी भी प्लेन से काटने पर दो इक्वल पार्टों में ना बटे, लेकिन सिमेट्रिकल का मतलब दो तरह की, एक रेडियल सिमेट्री और एक बायलेटरल सिमेट्री। रेडियल सिमेट्री की अगर मैं तुमसे बात करूं तो वो दो इक्वल पार्टों में बट जाए, वो किसी भी प्लेन से काटा जाए, और अगर किसी एक ही प्लेन से काटने पर दो इक्वल पार्टों में बटे तो हम लोग कहते हैं बायलेटरल सिमेट्रिकल। हम लोग बायलेटरल सिमेट्रिकल हैं, एक ही प्लेन से काटने पर दो इक्वल पार्टों में बटेंगे। तो यहां पर यही लिखा हुआ है कि रेडियल सिमेट्री किसमें है, एसिमेट्री किसमें है, बायलेटरल सिमेट्री किसमें है, ये बात सीखनी पड़ेगी। तो चलो यहां पर देखो कि एसिमेट्रिकल कौन है, तो एसिमेट्रिकल पोरीफेरा होता है। एसिमेट्रिकल कौन? पोरीफेरा, मतलब स्पॉन्जेस। उसके अलावा रेडियल सिमेट्रिकल की बात करी जाए तो रेडियल सिमेट्रिकल में सीलेंट्रेटा आएगा, सीलेंट्रेटा के अलावा टीनोफोरा आएगा, और एक और आएगा जिसका नाम है इकाइनोडर्मेटा, इकाइनोडर्मेटा भी आएगा, लेकिन इकाइनोडर्मेटा के एडल्ट फॉर्म आएगी, ना कि लार्वल फॉर्म। आगे बायलेटरल सिमेट्री की बात करी जाए तो बायलेटरल सिमेट्री की बात करी जाए तो प्लेटी से लेकर कॉर्डेटा तक, प्लेटी से लेकर कॉर्डेटा तक, और यहां पर एक्सेप्ट क्या करोगे, किसे छोड़कर, इकाइनोडर्मेटा को छोड़कर। तो आप बताइए कि यहां पर बात करी जाए सिमेट्री की, symmetry are of two type, symmetry are of two type, पहली सिमेट्री एसिमेट्रिकल, दूसरी रेडियल, तीसरी बायलेटरल। अगर किसी भी प्लेन से काटने पर दो इक्वल पार्टों में ना बटे, एसिमेट्रिकल। आंसर एग्जाम्पल स्पॉन्जेस मतलब पोरीफेरा, रेडियल सिमेट्री सीलेंट्रेटा टीनोफोरा आपका, उसके अलावा इकाइनोडर्मेटा, एडल्ट इकाइनोडर्मेटा, सिर्फ एक ही प्लेन से दो इक्वल पार्टों में बटे, सॉरी किसी भी प्लेन से दो इक्वल पार्टों में बटे, लेकिन बायलेटरल सिमेट्री एक प्लेन से अगर काटने पर दो इक्वल पार्टों में बटे तो हम उसे कहते हैं बायलेटरल सिमेट्रिकल। चलो इतनी बात अगर आप समझ गए हैं तो आगे की तरफ हम लोग चल रहे हैं, और आगे की तरफ चलने पर हम लोग बात कर रहे हैं डिप्लोब्लास्टिक और ट्रिप्लोब्लास्टिक की। तो आपने इस बात को सुना होगा कि जब एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट होता है तब जाइगोट बनता है, और मतलब मोरुला, मोरुला के बाद ब्लास्टुला, ब्लास्टुला के बाद गैस्टुला। अगर आपने देखा हो तो भाई उसी स्टेजेस के दौरान आपके पास तीन जर्म लेयर बनती है, एक्टोडर्म, मेसोडर्म, एंडोडर्म। अगर यहां पर ऐसे Animal जिसमें एक्टोडर्म और मेसोडर्म और एंडोडर्म तीनों पाई जाती तो उसे हम ट्रिप्लोब्लास्टिक कहते हैं, और ऐसे Animal जिसमें एक्टोडर्म और एंडोडर्म पाई जाती, मेसोडर्म नहीं पाई जा रही, तो हम उसे कहते हैं आपके डिप्लोब्लास्टिक।
क्लियर? तो ट्रिप्लोब्लास्टिक और डिप्लोब्लास्टिक की अगर मैं तुमसे बात करूं तो सीलेंट्रेटा, टीनोफोरा, फिर से सुनिए, डिप्लोब्लास्टिक में टीनोफोरा और सीलेंट्रेटा, उसके बाद ट्रिप्लोब्लास्टिक की बात करी जाए प्लेटी हेलमिन्थस से लेकर प्लेटी हेलमिन्थस से लेकर इकाइनोडर्मेटा सॉरी कॉर्डेटा तक, तो डिप्लोब्लास्टिक और ट्रिप्लोब्लास्टिक, डिप्लोब्लास्टिक का मतलब सीलेंट्रेटा और टीनोफोरा, जबकि ट्रिप्लोब्लास्टिक का मतलब क्या है? ट्रिप्लोब्लास्टिक का मतलब होता है प्लेटी टू कॉर्डेटा। यहां पर यही बात है कि भैया यहां पर अगर एक्टोडर्म, यहां पर अगर एक्टोडर्म और एंडोडर्म पाई जा रही है तो ऐसे को हम क्या कहेंगे? डिप्लोब्लास्टिक। आंसर के तौर पर क्या लिखा हुआ है? सीलेंट्रेट, ठीक है। उसके अलावा अगर यहां पर पाया जाए एक्टोडर्म के साथ साथ एंडोडर्म और मेसोडर्म तीनों पाई जाएं तो ऐसे एनिमल्स को हम क्या कहते हैं? ट्रिप्लोब्लास्टिक। और ट्रिप्लोब्लास्टिक की बात की जाए तो प्लेटी हेलमिन्थस से लेकर कॉर्डेटा तक। क्या आपको बात समझ आई? तीन लेवल, तीन basis of classification, first level of organisation, दूसरा सिमेट्री और तीसरा, तीसरा आपके पास जर्म लेयर। उसके बाद चौथी लेयर की, चौथी चीज की बात कर रहे हैं जिसे हम कहते हैं सीलोम। सीलोम की अगर मैं तुमसे बात करूं, गौर करना, सीलोम क्या है? तो सीलोम है क्या? तो हमने कहा एक्टोडर्म, एंडोडर्म, बीच में आया मेसोडर्म, ठीक। मेसोडर्म की सेल स्प्लिट होकर एक कैविटी बनाती है जिसे हम कहते हैं सीलोम, क्योंकि उसके बाहर की तरफ और अंदर की तरफ, बाहर और अंदर की तरफ दोनों की तरफ पाई जाए क्या आपकी मेसोडर्मल लाइनिंग, और बीच के स्पेस बनाया गया है फॉर the organ place करने के लिए। ऑर्गन को प्लेस करने के लिए आपको क्या चाहिए? एक कैविटी चाहिए। किसके बीच? आपको एक्टोडर्म और एंडोडर्म के बीच कौन सी सेल स्प्लिट करेंगी जिसका नाम है मेसोडर्म। अगर मेसोडर्म स्प्लिट नहीं की है, मेसोडर्म लेकिन स्प्लिट नहीं की तो कैविटी नहीं बनेगी, हम उसे कहेंगे एसिलोमेट। लेकिन अगर मैं तुमसे बात करूं कि भैया मेसोडर्म जो है वो स्प्लिट तो की लेकिन पाउचेस के तौर में स्प्लिट की और उसके ऊपर पाई जा रही है मेसोडर्मल लाइनिंग, हमने कहा प्रॉपर आपको दोनों तरफ देखने को नहीं मिल रही सीलोमिक एपिथेलियम मेसोडर्मल लाइनिंग, तो हम कहेंगे कि भैया तुमने शुरुआत तो की है लेकिन अभी तुम पूरे सफल नहीं हो पाए हो। आंसर होगा स्यूडोसिलोमेट। आंसर स्यूडोसिलोमेट। यहां पर पूरी लाइनिंग आपकी नहीं हो पाई है, किसकी? आपकी मेसोडर्मल लाइनिंग की। लेकिन तीसरे वाले केस में जिसे हम सीलोमेट कहते हैं वो एक्टोडर्म एंडोडर्म के बीच में जो मेसोडर्म है, मेसोडर्म के बीच में प्रॉपर कैविटी भी है और आउटर और इनर के बीच में सीलोमिक एपिथेलियम की लाइनिंग भी है, और जिसमें प्रॉपर स्पेस आपको देखने को मिलेगा तो हम उसे कहेंगे सीलोमेट। तो हम कहेंगे सीलोम कितने तरह की हो गई? तीन। एक आपका, एक आपकी हो गई एसिलोमेट, एक हो गया सीडोसिलोमेट और एक हो गया आपका, आपका सीलोमेट। एसिलोमेट की बात करी जाए तो आंसर होगा आपका सिलेंट्रेट।
एसिलोमेट की बात करी जाए तो आंसर क्या होने वाला है? एसिलोमेट की बात करी जाए तो आंसर होगा सीलेंट्रेट, टीनोफोरा और प्लेटीहेल्मिन्थेस। आपको देखो वैसे तो आंसर आपको प्लेटीहेल्मिन्थेस दिया हुआ है यहां पर, लेकिन अगर आपसे यह पूछा जाए कि भाई यहां पर सीलेंट्रेट और टीनोफोरा में हो सकता है तो बिल्कुल हो सकता है, लेकिन वहां पर सीलोम नहीं होगी ना, आप इस बात को समझो। तो एसिलोमेट में प्लेटीहेल्मिन्थेस के साथ साथ सीलेंट्रेट और टीनोफोरा भी लगा सकते हैं। उसके अलावा अगर आपसे पूछा जाए सीडोसिलोमेट कहां होगा तो आंसर होगा एस्केल्मिन्थेस। और उसके अलावा अगर आपसे कहा जाए सीलोमेट, तो सीलोमेट की कहानी शुरू होती है एनालिडा से लेकर कॉर्डेटा तक, एनालिडा से लेकर कॉर्डेटा तक। फिर से सुनिए कि यहां पर बात कर रहे हैं सीलोम क्या होता है, फिर सीलोम की बात करी सीलोमेट कौन है, और सीलोमेट की बात करी एनालिड, मोलस्का, आर्थ्रोपोडा, इकाइनोडर्म्स और हेमिकॉर्डेटा एंड कॉर्डेटा, ठीक है। लेकिन कुछ में सीडोसिलोम्स पाई जाती, सीडोसिलोमेट एग्जाम्पल होगा एस्केल्मिन्थेस, और कुछ होंगे एसिलोमेट जिसमें एग्जाम्पल है प्लेटीहेल्मिन्थेस। हमने आपसे कहा था कि प्लेटीहेल्मिन्थेस की बात करी जाए तो भी एसिलोमेट, अगर बात करी जाए सिलेंट्रेट्स की तो भी एसिलोमेट, टीनोफोरन्स की तो भी एसिलोमेट, क्योंकि पीछे वाली जब टेबल देखोगे तो उसमें साफ-साफ लिखा हुआ है। आगे चलें, आगे चलने के बाद आपको पता चल गया होगा, पता चल गया होगा कि भाई आपको सीलोम की क्या बात है। लेकिन बात कर रहे हैं फिर इसके बाद सेगमेंटेशन की। सेगमेंटेशन क्या होता है? सेगमेंटेशन हमने कहा कि बाहर के एक्सटर्नल और इंटरनल, बाहर से और अंदर से आपको कुछ इस तरह के सेगमेंट बनाने जिससे अंदर कंपार्टमेंटाइजेशन हो जाए, अंदर कंपार्टमेंट्स बन जाए, उन कंपार्टमेंट के हिसाब से ऑर्गन को प्लेस कर लिया जाए। तो ऐसा ट्रू सेगमेंटेशन देखने को मिलता है एनालिडा में। हालांकि सेगमेंटेशन फॉल्स देखने को मिल रहा था टेपवॉर्म में, जिसे हम स्यूडो मेटामेरिज्म कह रहे थे। सेगमेंटेशन का पाया जाना मेटामेरिज्म है, और शुरुआत हुआ कहां से? एनालिडा से। बोलो बच्चा लोग, एनालिडा से शुरुआत हुआ किसकी? हमने आपसे कहा सेगमेंटेशन की। तो यहां पर लिखा हुआ है कि सेगमेंटेशन को हम नाम देते हैं मेटामेरिज्म, और मेटामेरिज्म की बात करी जाए तो आपसे कहा जाए कि एक्सटर्नली और internally body divided into segments, और यहां पर सीरियल रिपीटिशन पाए जाते हैं और कम से कम कुछ ऑर्गन्स में तो पाए ही जाते हैं। फिर हमने आपसे यहां पर बात करा कि भैया ये metamerism are found in the कहां पर, तो आंसर हो गया अर्थवॉर्म, ठीक। लेकिन ये मेटामेरिज्म आपको तीन जगह देखने को मिल सकती। हमने आपसे कहा कि अगर एक्सटर्नली और इंटरनली दोनों तरह से अगर सेगमेंटेशन पाया जा रहा है तो एनालिडा, और अगर सिर्फ एक्सटर्नल सेगमेंटेशन पाया जाता है तो आर्थ्रोपोडा, और अगर सिर्फ इंटरनल सेगमेंटेशन पाया जाता है तो कॉर्डेटा। आपको इस बात के बारे में याद रखना पड़ेगा। Both external and internal segmentation are seen in Annelida, only internal Chordata, only external Arthropoda. आगे चलें, एनालिडा के आपके सेगमेंटेशन के बाद अगला पॉइंट है आपके पास नोटोकॉर्ड का। नोटोकॉर्ड की अगर मैं तुमसे बात करूं, सुनो नोटोकॉर्ड क्या, हमने आपसे कहा था कुछ एनिमल्स में ऐसा देखने को मिला कि डोर्सल साइड सॉलिड, आपको एक रॉड लाइक स्ट्रक्चर देखने को मिली जिसे हम नोटोकॉर्ड कहते हैं, मेसोडर्मल ओरिजिन की होती है। लेकिन यही बाद में डेवलपमेंट के दौरान यही नोटोकॉर्ड वर्टिब्रल कॉलम में भी बदल जाती। तो जिसमें नोटोकॉर्ड थी उसे बदल दिया कॉर्डेट में, और जिसमें नोटोकॉर्ड नहीं थी उसे कह दिया नॉन कॉर्डेट। तो इसे हमने कॉर्डेट और नॉन कॉर्डेट के बीच में बांटने की एक वजह बनाया। तो हमने कहा कि नॉन कॉर्डेट में कौन आएगा, नॉन कॉर्डेट में आते हैं पोरीफेरा से लेकर इकाइनोडर्मेटा तक। और जबकि अगर मैं बात करूं नॉन कॉर्डेट में तो फिर आगे आपको यह भी पता चलेगा कि इसी में ही हम लोगों ने हेमी कॉर्डेट को भी अंदर ले लिया, क्योंकि वहां पर हेमी कॉर्डेटा में जो हम नोटोकॉर्ड समझ रहे थे वो स्टोमोकॉर्ड थी, ठीक है। तो अगर मैं बात करूं प्रोटोकॉर्डेट और आपके you chordate, तो you chordate true chordate जो कि वर्टिब्रेट्स में बदल गए, तो वर्टिब्रेट में कॉर्डेटा आ गया। तो आप यहां पर देख लो कि नोटोकॉर्ड एक मेसोडर्मल, मेसोडर्मल से डिराइव्ड होती है, उसके अलावा रॉड लाइक स्ट्रक्चर थी, मेसोडर्मल और ओरिजिन की थी, डोर्सल साइड थी, एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट के दौरान पाई जाती थी और इसी को हम नोटोकॉर्ड कहते थे। क्लियर हुआ कि नहीं? और इसी की वजह से हमने इसे एनिमल्स को क्या बोला, कॉर्डेटा, ठीक है। एग्जाम्पल क्या है, एग्जाम्पल कॉर्डेटा हो गया, बाकी पोरीफेरा से लेकर इकाइनोडर्मेटा तक यहां पर एग्जाम्पल लिखा हुआ है, लेकिन फिर बाद में हम हेमिकॉर्डेट को भी इसी के अंदर ही ले लेंगे। तो आप यहां पर सोचो पोरी, पोरीफेरा और इकाइनोडर्मेटा तक नॉन कॉर्डेट हो गए, जबकि कॉर्डेट तो अपना कॉर्डेटा हो ही गया जिसमें नोटोकॉर्ड है। तो बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन में हम लोगों ने छह क्लासिफिकेशन सुने। सबसे पहले लेवल ऑफ क्लासिफिकेशन या फिर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, दूसरा हम लोगों ने पढ़ा सिमेट्री, तीसरा हम लोगों ने पढ़ा जर्म प्लान, चौथा पढ़ा सीलोम, पांचवा सेगमेंटेशन और छठा नोटोकॉर्ड। यहां तक आपको कोई प्रॉब्लम जल्दी से बताएं, यहां तक आपको किसी तरह की कोई प्रॉब्लम जल्दी से बताएं। अगर यहां तक किसी तरह की कोई प्रॉब्लम है तो बताएं जल्दी से। वेरी गुड, चलिए आगे की तरफ चलते हैं और हम लोग क्लासिफिकेशन ऑफ एनिमल्स की तरफ बढ़ते हैं। और क्लासिफिकेशन ऑफ एनिमल्स की तरह जब हम बढ़ेंगे तो हम आपसे ये कहें कि भाई आप लोग ये देखें, सीधे से आप इस, इस चार्ट को देख लें। चार्ट को देखकर आपको ये समझ आ जाएगा कि भाई आपको मल्टी सेलुलरिटी जो आपको देखने को मिली, पहले सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन, फिर टिश्यू या ऑर्गन या ऑर्गन सिस्टम। सेलुलर लेवल पर सिमेट्री कैसी, मोस्टली एसिमेट्रिकल, बस बॉडी कैविटी कैसी, एसिलोमेट। एग्जाम्पल क्या है, पोरीफेरा। अगर मैं टिश्यू या ऑर्गन या ऑर्गन सिस्टम की बात करें तो यहां पर सिमेट्री रेडियल भी हो सकती है, बायलेटरल भी हो सकती है। रेडियल सिमेट्री वाले एसिलोमेट हैं और एग्जांपल सीलेंट्रेटा है और टीनोफोरा है। और जबकि बायलेटरल सिमेट्री शुरुआत हुई थी प्लेटीहेल्मिन्थेस से और विदाउट कैविटी एसिलोमेट प्लेटीहेल्मिन्थेस और फॉल्स सीलोम यूसिलोमेट, सॉरी स्यूडोसिलोमेट, और यूसिलोमेट मतलब ट्रू सिलोम, एनिलिडा से लेकर कॉर्डेटा तक, एनिलिडा से लेकर कॉर्डेटा तक। लेकिन यहां पर साफ-साफ लिखा हुआ है एक बार कि भाई इकाइनोडर्मेटा में याद रखना, इकाइनोडर्मेटा में होनी तो चाहिए थी बायलेटरल, लेकिन होती है रेडियल। लेकिन उसके लार्वल की बात करें, लार्वा में तो बायलेटरल ही है, लेकिन एडल्ट में रेडियल हो जाती है। तो अगर ऐसा हो कि भाई किसी का लार्वा एडवांस करेक्टर रखे और एडल्ट जो है ना वो प्रिमिटिव करेक्टर रखे, तो ऐसी मेटामॉर्फोसिस को हम रेट्रोग्रेसिव मेटामॉर्फोसिस भी कहते हैं। क्लियर? आगे चलें, आगे चलें, आगे चलें, आगे आगे आपको लेकर चलते हैं अपने पहले फाइलम पर, क्योंकि फाइलम को हमने कितने पार्टों में बांटा हुआ है, फाइलम को 11 फाइलम हमें पढ़ने। पहला फाइलम पोरीफेरा, दूसरा phylum Coelenterata, Ctenophora, Platyhelminthes, Aschelminthes, Annelida, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata, Hemichordata and Chordata. तो इस तरह से हम लोग 11 फाइलम पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले अगर किसी भी फाइलम में एंटर करेंगे तो हम छह बातें तो वो करेंगे ही करेंगे जो लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन में की हैं, जिसमें हम लोग मतलब बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन में की लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन से लेकर नोटोकॉर्ड तक, और एक नई बात ऐड करेंगे जिसमें हम ऐड करेंगे कि उस वो उसका हैबिटाट और वो कहां रहता है और उसका फीचर क्या है और कुछ उसके जनरल फीचर। अगर मैं आपसे पोरीफेरा की बात करना चाहूं तो बताओ हैबिटाट में क्या है, तो हैबिटाट की बात करी जाए सारे एक्वाटिक हैं, मेरी बात ध्यान से सुनना, सारे एक्वाटिक हैं और इसमें जो है वो एनिमल्स जो होते हैं वो चलते फिरते नहीं हैं, सेसाइल हैं, सेडेंट्री लाइफ साइकिल गुजारते हैं। अगर मैं यहां पर बात करूं कि बॉडी ऑर्गेनाइजेशन कैसा है तो सेलुलर है। उसके अलावा तुमसे बात करी जाए सिमेट्री की तो एसिमेट्रिकल है। लेकिन अगर आपके पास एक एग्जांपल है स्काइफा, जिसे हम साइकॉन कहते हैं, उसमें रेडियल सिमेट्री पाई जाती है, याद रखना। उसके अलावा अगर मैं कहूं जर्म लेयर, जर्म लेयर क्या है, है या नहीं है, तो जर्म लेयर नहीं है यहां पर। हमने आपसे कहा सीलोम है या नहीं है, तो आप कहोगे नहीं है यहां पर। यहां पर बताओ सेगमेंटेशन पाया जा रहा नहीं, नोटोकॉर्ड पाई जा रही नहीं। तो आप सबसे पहले लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन को देखें, फिर बाद में इसके स्पेशल फीचर में क्या आता है। इसके स्पेशल फीचर में आता है वाटर कैनाल सिस्टम, और दूसरा स्पेशल फीचर आता है इसकी आपकी एक स्पेशल सेल जिसका नाम है कॉलर सेल। तो यहां पर इस बात को याद रखना, कॉलर सेल या क्वानोसाइट सेल फ्लैजिलेटेड सेल्स होती हैं जिसमें फ्लैजिला होता है और वाटर के मूवमेंट की डायरेक्शन को यूनिडायरेक्शनल बनाता है। तो कोई भी वाटर कैनाल सिस्टम की बात करी जाए तो पानी एंटर करता है छोटे छोटे पोर जिसका नाम है ऑस्टिया, और ऑस्टिया से ये पानी आता है स्पॉन्जोसील कैविटी में और एक सिंगल ओपनिंग ऑस्कुलम के थ्रू बाहर चला जाता है। ऑस्टिया को हम माउथ कहते हैं और ऑस्कुलम को सिंगल को हम एनस कहते हैं। और इस तरह से पानी के मूवमेंट को एक डायरेक्शन में बनाए रखने के लिए हेल्प करते हैं कॉलर सेल, क्वानोसाइट सेल जिसके पास फ्लैजिला होते हैं।
एक बात को याद रखना बेटा कि यहाँ से जो पानी का मूवमेंट जो बाहर की तरफ जा रहा है, इस पानी की हेल्प से, इस वाटर कैनाल सिस्टम की हेल्प से स्पॉन्जेस डाइजेशन में हेल्प कर लेते हैं, रेस्पिरेशन में हेल्प करते हैं, एक्सक्रीशन में हेल्प करते हैं। ऑल्सो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में गैमीट के ट्रांसफॉर्मेशन, गैमीट के ट्रांसफर के लिए भी इस वाटर कैनाल सिस्टम का यूज करते हैं। आप इसके अलावा और क्या सीख सकते हैं यहाँ पर? यहाँ पर इसके अलावा आपको और ज्यादा कुछ चीजें नहीं देखनी। देख लेते हैं हम लोग फाइलम में क्या है। इस फाइलम में गौर करो है क्या, तो लिखा हुआ है फाइलम कॉमनली इसे हम स्पॉन्जेस कहते हैं, हमें पता है इसे हम लोग स्पॉन्जेस कहते हैं। Generally marine water and mostly, मतलब देखो जनरली मेराइन वाटर होते हैं, मतलब हमने कहा था कि सारे के सारे एक्वेटिक हैं, मोस्टली एसिमेट्रिकल हैं, मतलब इसमें सिमेट्री नहीं पाई जाती, किसी भी प्लेन से काटने पर ये दो पार्टों में नहीं बटेगा। These are primitive multicellular animal. सबसे पहले अगर बात करी जाए तो पहला मल्टीसेलुलर एनिमल कौन है, तो वो आंसर होता है पोरीफेरा। आगे चले, इसमें सेलुलर ग्रेड का बॉडी ऑर्गेनाइजेशन है। हमने कहा था सेलुलर लेवल बॉडी ऑर्गेनाइजेशन है, लेकिन थोड़ा बहुत डिवीजन ऑफ लेबर देखा जाने लगा था। फिर स्पॉन्जेस है, वाटर कैनाल सिस्टम या फिर वाटर ट्रांसपोर्ट सिस्टम, 2012 में क्वेश्चन यहां से आया बेटा। वाटर एंटर करता है थ्रू माइन्यूट पोर जिसका नाम है ऑस्टिया, और इन द बॉडी वॉल, और सेंट्रल कैविटी में पहुंचता है जिसका नाम है स्पॉन्जोसील, और from where it goes out through the osculum, हमने कहा सिंगल ओपनिंग बाहर हो जाता है। इस पाथवे से लिखा हुआ है water transport helpful for food gathering, हमने कहा डाइजेशन में हेल्प कर लेगा, रेस्पिरेशन में हेल्प कर लेगा, और रिमूवल ऑफ वेस्ट में हेल्प कर लेगा, मतलब एक्सक्रीशन में हेल्प कर लेगा। यहां पर स्पेशल सेल क्या है, क्वानोसाइट सेल, कॉलर सेल कहते हैं, और ये लाइन करती है स्पंजोसील की कैविटी को, अंदर की तरफ की कैविटी को लाइन करती है कौन, यही सेल जिसका नाम है क्वानोसाइट सेल और कॉलर सेल। याद रखना ये फ्लैजिलेटेड सेल है ना कि सीलिएटेड, है ना। आगे चलें, देखो यहां पर डाइजेशन कैसा होगा, इंट्रासेलुलर डाइजेशन यहां पर कैसा, इंट्रासेलुलर। डाइजेशन दो तरह का, एक इंट्रासेलुलर एक्स्ट्रासेलुलर। सेल के अंदर डाइजेशन इंट्रासेलुलर, सेल के बाहर एलिमेंट्री कैनाल में डाइजेशन एक्स्ट्रासेलुलर। अगर हम सीलेंट्रेट्स की बात करी जाए तो इंट्रा और एक्स्ट्रा दोनों पाया जाएगा, लेकिन प्राइमरी एक्स्ट्रा है, फिर सेकेंडरी इंट्रा है। इस बारे में याद रखना सीलेंट्रेटा और टीनोफोरा में। आगे सुने, आगे देखो लिखा हुआ है यहाँ पर बॉडी जो सपोर्ट की जाती है स्पिक्यूल और स्पॉन्जन फाइबर के जरिए। स्पिक्यूल और स्पॉन्जन एक्सो, इनका स्केलेटन किस केमिकल से बना हुआ है, इसी बिहाफ पर इनकी डिफरेंट क्लास बांटी गई, लेकिन यहाँ पर ज्यादा डिटेल में है नहीं। एनिमल्स में सेक्स सेपरेट नहीं होते, मतलब हर्माफ्रोडाइट बाइसेक्सुअल होते हैं, इस बात के बारे में आप याद रखना। एनिमल्स कैसे हैं, बाइसेक्सुअल हैं। आगे।
आगे क्या लिखा हुआ है कि भाई हर्माफ्रोडाइट और एग और sperm produce same type of individual, sponges reproduce asexually. Sponges कैसे रिप्रोड्यूस कर रहे हैं? एसेक्सुअली रिप्रोड्यूस कर रहे हैं बाय the method of क्या है, मेथड फ्रेगमेंटेशन। और सेक्सुअल कैसे करेंगे? गैमीट्स के द्वारा। फर्टिलाइजेशन इंटरनल है और डेवलपमेंट इनडायरेक्ट है, मतलब अगर डायरेक्ट डेवलपमेंट होगा तो लार्वा नहीं बनेगा, इनडायरेक्ट डेवलपमेंट मतलब लार्वा बनने वाला है। और लार्वा और एडल्ट में मार्फोलॉजिकली डिसिमिलैरिटी पाई जाती। अगर सच्चाई बोले तो मार्फा इसका जो लार्वा होता है मोटाइल होता है, उसमें फ्लैजिला पाया जाता है, लेकिन एनिमल जो एडल्ट हो जाता है ये वो सेसाइल हो जाता है, सेडेंटरी लाइफ गुजारने लगता है। तो कहने की बात इसके मार्फोलॉजी में डिफरेंट देखने को मिलेगा और दिखने को मिलना भी चाहिए, क्योंकि लार्वा जो होता है वो डिफरेंट दिखता है उसके एडल्ट से। तो देखो यहां पर क्या है कि having larval stage which is morphologically distinct from the adult. बात आपको समझ आई कि नहीं आई? बोलो बेटा, क्या आपको पोरीफेरा क्लियर हुआ कि नहीं? पोरीफेरा में आपको लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन आपको पता होना चाहिए, उसके अलावा symmetry, germ layer, coelom, segmentation, notochord, water canal system और वो किसमें हेल्प करता है और किससे बनता है, और वो वाटर कैनाल सिस्टम किसमें हेल्प करता है। और एग्जाम्पल के तौर पर हमारे पास तीन एग्जाम्पल हैं, साइकॉन, स्पॉन्जिला और you Spongia. Sycon का नाम होता है स्काइफा, स्पॉन्जिला को हम कहते हैं फ्रेश, फ्रेश वाटर स्पॉन्ज, और you Spongia को हम कहते हैं बाथ स्पॉन्ज। यहां तक किसी को कोई प्रॉब्लम हो तो जल्दी बताए, यहां तक किसी को कोई प्रॉब्लम हो तो जल्दी बताए, यहां तक किसी को प्रॉब्लम हो तो जल्दी बताए बेटा। हम लोगों ने पोरीफेरा खत्म किया, अगले वाले फाइलम पर चल रहे हैं जिसका नाम है सिलेंट्रेटा। अगले वाले फाइलम पर चल रहे हैं जिसका नाम है Coelenterata. Very good, very good, very good, very good. आगे चलते हैं। आगे चलने पर हमारे पास अगला फाइलम आता है, अगले फाइलम का नाम है सीलेंट्रेटा। और सीलेंट्रेटा की बात की जाए तो सीलेंट्रेटा जो है वहां पर ये सीलेंट्रेटा की बात तुमसे अगर की जाए तो लिखा हुआ है मोस्टली मैराइन है। कैसे? मोस्टली मैराइन। देखो ये सेसाइल भी हैं, एक जगह रुके रह सकते हैं, लेकिन ये फ्री स्विमिंग भी है, इसमें रेडियल सिमेट्री है। अभी बताया था रेडियल सिमेट्री का मतलब, रेडियल सिमेट्री का मतलब आप समझ पा रहे हैं? रेडियल सिमेट्री का मतलब किसी भी प्लेन से काटो दो इक्वल पार्टों में बट जाए। हमने कहा ये सारे ज्यादातर मतलब हमने कहा मोस्टली मैराइन वाले वाटर वाले हैं, लेकिन सारे एक्वेटिक हैं। दूसरी बात, ये हो सकते हैं सॉलिटरी, अकेले अकेले रह सकते हैं, ये हो सकते हैं कॉलोनियल, साथ साथ में रह सकते हैं, ये हो सकते हैं सेसाइल, सेडेंटरी लाइफ गुजार सकते हैं, और ये हो सकते हैं फ्रेश मतलब फ्री स्विमिंग, ये मतलब जो है ना स्विम भी कर सकते हैं। हैबिट और हैबिटाट की बात करी गई, एक्वेटिक है, मोस्टली मराइन है। दूसरी बात, टिश्यू लेवल का बॉडी ऑर्गेनाइजेशन है, रेडियल सिमेट्री पाई जाएगी, डिप्लोप्लास्टिक है। हमने उसके अलावा कहा कि यहां पर भी सिलोम अभी नहीं बनी है, सेगमेंटेशन नहीं है, नोटोकॉर्ड भी नहीं है। तो हमने आपसे कहा ये सब आएंगे आपके नोटोकॉर्ड नहीं है तो नॉन कॉर्डेट में। अगर हम बात करें तो एनिमल्स के दो फॉर्म पाए जाते हैं इसके, एक फॉर्म को हम कहते हैं पॉलिप फॉर्म और दूसरे को हम कहते हैं मेडुसा फॉर्म। गौर को गौर से सुनना मेरी बात। पॉलिप फॉर्म सिलेंड्रिकल होती, मेडुसा फॉर्म अम्ब्रेला शेप होती, पॉलिप फॉर्म जो होती है सिलेंड्रिकल होती है, सेसाइल होती है, एक जगह फिक्स होती है, और जो एक जगह फिक्स होगा वो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं कर पाएगा। एसेक्सुअल फॉर्म होती है और वहां पर बैलेंसिंग ऑर्गन और स्टेटोसिस्ट भी नहीं होते। फिर से सुनो, polyp form cylindrical, polyp form sessile, polyp form asexual, और पॉलिप फॉर्म जो होती है वहां पर स्टेटोसिस्ट नहीं देखने को मिलेगा। लेकिन मेडुसा फॉर्म अम्ब्रेला शेप, और जो चलेगा वही सेक्सुअल फॉर्म होगा। हमने आपसे कहा जो चलेगा उसे ही बैलेंसिंग की जरूरत होगी, वही उसी के पास स्टेटोसिस्ट पाए जाएंगे और वो सेक्सुअल फॉर्म होगी। आप सुनो, मेडुसा फॉर्म क्या अम्ब्रेला शेप है? यस है। बताओ वो मोटाइल फॉर्म है? यस है। हमने आपसे कहा सेक्सुअल फॉर्म है? यस है। उसके अलावा अगर मैं कहूं कि उसमें बैलेंसिंग ऑर्गन है, बिल्कुल है। तो एग्जाम्पल के तौर पर बात करी जाए तो पॉलिप फॉर्म का एग्जाम्पल हाइड्रा, जबकि अगर मैं बात करूं मेडुसा फॉर्म की तो एग्जाम्पल है ऑरेलिया। हाइड्रा, पॉलिप फॉर्म और ऑरेलिया आपका मेडुसा फॉर्म। लेकिन कुछ ऐसे भी होते हैं जो पॉलिप और मेडुसा दोनों फॉर्म में रहते हैं, जिसमें हमने कहा कि पॉलिप और मेडुसा दोनों फॉर्म में पाया जाता है। एग्जाम्पल होगा उसका ओबेलिया, ओबेलिया और ओबेलिया और कुछ एग्जाम्पल फाइसेलिया के भी। तो ये जो है ना पॉलिप से मेडुसा का बदलना और मेडुसा का पॉलिप में बदलना, ये अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन कहलाई जाती, और ये अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन कहलाई जाती है, इसका नाम होता है मेटाजेनेसिस। कभी भी जब पॉलिप से मेडुसा बनता है, पॉलिप से मेडुसा बनता है तो एसेक्सुअली बनता है, और मेडुसा से पॉलिप बनेगा तो सेक्सुअली बनेगा। फिर से सुनिए, पॉलिप से जब मेडुसा बनेगा तो सेक्सुअली बनेगा, और सेक्सुअली मतलब मेडुसा से पॉलिप बनेगा तो एसेक्सुअली बनेगा। इसे हम क्या कहते हैं? मेटाजेनेसिस। मेटास्टेसिस नहीं, मेटाजेनेसिस कहते हैं। देखो मेटामॉर्फोसिस अलग वर्ड है, मेटास्टेसिस अलग वर्ड है, मेटाजेनेसिस अलग वर्ड है। मेटामॉर्फोसिस का मतलब होता है लार्वा से एडल्ट का बनना। मेटास्टेसिस का मतलब होता है कि भाई किसी भी ट्यूमर का इन्वेजन कर जाना, मतलब टूट के मतलब सेल्स जो है ना पूरे ब्लड स्ट्रीम में चले जाना, मेटास्टेसिस कंडीशन है। और अगर मैं बात करूं मेटाजेनेसिस क्या है, तो alternation जनरे-, alternation of generation point, polyp to medusa and medusa to polyp. और अगर normally alternation of generation haploid से डिप्लॉइड की तरफ होती, गैमेटोफाइट से स्पोरोफाइट की तरफ होती, एन से टू एन की तरफ या टू एन से एन की तरफ होती। लेकिन in the case of coelenterates ये, ये alternation of generation two N से लेकर टू एन ही होती। एक सेक्सुअल फॉर्म है, ए सेक्सुअल फॉर्म, एक सेक्सुअल फॉर्म है और एक एसेक्सुअल, और एक सेक्सुअली बदलेगा और एक एसेक्सुअली बदलेगा। बात को समझ पा रहे हो कि नहीं समझ पा रहे आप लोग? बोलो भाई। अगर मैं यहां पर बात करूं तो आप यहां पर देख सकते हैं कि भाई यहां पर इस फाइलम को गौर से देखें कि भाई क्या-क्या हो सकता है। देखो यहां पर आपको ये वाला फॉर्म जो दिख रहा है वो मेडुसा दिख रहा है। क्या दिख रहा है? मेडुसा। और ये क्या दिख रहा है? पॉलिप। ठीक, अब आगे चलो। आगे चलने के बाद अगर आपसे कहा जाए कि भाई आप इसके पॉइंट्स देख लो, यहां पर एग्जाम्पल में क्या लिखा हुआ है, लिखा हुआ है Coelenterata indicate outline their body form. और ऑरेलिया की बात करी गई तो वो मेडुसा था, और एडम्सिया की बात की गई थी तो वो क्या है? पॉलिप। उसके अलावा एक स्पेशल सेल जिसका नाम होता है नीडोब्लास्ट सेल। नीडोब्लास्ट सेल बोलो, नीडोसाइट बोलो, स्टिंगिंग सेल बोलो, इस पर एक डंक की तरह स्टिंगिंग हेयर होता है, ठीक है, और वो डूबा रहता है स्टिंगिंग कैप्सूल में, जिसे हम निमेटोसिस्ट कहते हैं। कभी ये पूछा जाए कि करेक्टरिस्टिक, करेक्टरिस्टिक फीचर सेल्स बताइए सीलेंट्रेटा की, तो cnidoblast, cnidocyte, stinging cell, stinging cell having stinging capsule, इसी को हम निमेटोसाइट बोलते हैं सेल को, और उसके अंदर के सेल ऑर्गेनेल को जिसमें हिप्नोटॉक्सिन भरा रहता है उसे हम निमेटोसिस्ट कहते हैं। बात इतनी समझ पा रहे हैं कि नहीं आप बताओ? Stinging cell having stinging capsule या stinging capsule having stinging cell? तो stinging cell having stinging capsule, ठीक है। और इसके काम बहुत सारे होंगे। काम क्या होंगे अभी हम लोग बात करेंगे। काम की क्या क्या बात है, तो देखो यहां पर हम लोगों ने क्या क्या बात कर ली है, जल्दी से देखें। जल्दी से हम लोग क्या देख रहे हैं कि हाइपोस्टोम सिंगल ओपनिंग दिखाई दे रही। हाइपोस्टोम सिंगल ओपनिंग का मतलब क्या है कि यहां पर सिंगल ओपनिंग अगर होगी तो हमने कहा ब्लाइंड सेक बॉडी प्लान होगा, और अभी भी इसमें एलिमेंट्री कैनाल बनी नहीं है, लेकिन फिर भी ब्लाइंड सेक बॉडी प्लान की हम बात कर सकते हैं। डाइजेशन एक्स्ट्रा सेलुलर है और इंट्रा सेलुलर दोनों है। हमने कहा जो निडेरियंस हैं उसमें कोरल्स जो होंगे, एग्जाम्पल हो गए, उसका एक्सोस्केलेटन कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है। अभी हम इसके एग्जाम्पल की भी बात करेंगे। Cnidarian exhibit polyp and medusa form. Polyp form बताओ कैसी, सिलेंड्रिकल या फिर umbrella shape? Cylindrical. Polyp form sexual form, asexual form, asexual form. Polyp form जो होगी उसमें स्टेटोसिस्ट बैलेंसिंग ऑर्गन होगा या नहीं होगा? नहीं होगा। मेडुसा में होगा। उसके अलावा फॉर्मर सेसाइल है, सिलेंड्रिकल है, देखो लिखा हुआ है जैसा कि हाइड्रा और एडम्सिया, एग्जाम्पल याद रखना पॉलिप के, हाइड्रा और एडम्सिया, जबकि अम्ब्रेला शेप, फ्री स्विमिंग और एलिया जिसे हम जेलीफिश भी कहते हैं। और कुछ निडेरियंस लिखा हुआ, those cnidarians which exist, दोनों फॉर्म, और उस फॉर्म को हम कह सकते हैं कि वो बदलती रहती है सेक्सुअली और एसेक्सुअली, जिसे हम कहते हैं मेटाजेनेसिस। और पॉलिप प्रोड्यूस मेडुसा एसेक्सुअली और मेडुसा फॉर्म पॉलिप सेक्सुअली। और एग्जाम्पल क्या है यहां पर? ओबेलिया। इस बारे में याद रखना। हमने कहा ये वाली सेल देख लो, नीडोब्लास्ट है, इसी को नीडोसाइट कहते हैं, इसी को स्टिंगिंग सेल कहते हैं, इसी को निमेटोसाइट भी कहते हैं। लेकिन इसके अंदर का cell organ nematocyst, stinging capsule, जिसमें क्या भरा रहेगा, आपका हिप्नोटॉक्सिन मतलब जहर भरा रहता है, जो कि आपका हेल्प करेगा डिफेंस मैकेनिज्म में, आपको, आपको हेल्प करेगा डिफेंस मैकेनिज्म के साथ साथ। देखो यहां पर लिखा हुआ है नीडोब्लास्ट सेल किसमें हेल्प करेगी, नीडोब्लास्ट सेल एनकरेज में हेल्प करेगी, डिफेंस में हेल्प करेगी और कैप्चरिंग the pair मतलब प्रे, मतलब अपने मतलब जो ना शिकार को भी पकड़ेगी। और निडेरियंस एग्जिबिट कौन से लेवल का मतलब ऑर्गेनाइजेशन, टिश्यू लेवल, डिप्लोब्लास्टिक है, अभी हमने बता चुके हैं। आप इस बात को समझें, क्या आप समझ पा रहे हैं सीलेंट्रेटा को? सीलेंट्रेटा को आप समझ पा रहे हैं, हाँ या ना? जल्दी से जवाब दें। सीलेंट्रेटा को आप समझ पा रहे हैं, एक बार मुझसे बताइए। सारे लोग जवाब देंगे तेजी से, सारे लोग तेजी से जल्दी से जल्दी जवाब देंगे। आप मुझे बताइए कि सारे के सारे एक्वाटिक हैं, वहीं पर बोलो, ना टाइप कर पाओ कोई बात नहीं। क्या सारे के सारे आपके एक्वाटिक हैं, सारे के सारे मरीन वाटर में रहते हैं या मोस्टली रहते हैं? आप कहेंगे मोस्टली रहते हैं। उसके अलावा सॉलिटरी हो सकते हैं, कॉलोनियल हो सकते हैं, फ्री स्विमिंग हो सकते हैं, सेसाइल हो सकते हैं। हमने आपसे कहा टिश्यू लेवल का बॉडी ऑर्गेनाइजेशन है, रेडियल सिमेट्री है, डिप्लोब्लास्टिक है, सेगमेंटेशन है नहीं, नोटोकॉर्ड है नहीं। इसमें पाई जाएगी एक स्पेशल सेल जिसका नाम है नीडोब्लास्ट सेल। नीडोब्लास्ट सेल बोलो, नीडोसाइट बोलो, स्टिंगिंग सेल बोलो, निमेटोसाइट बोलो। इसके अंदर एक मतलब जो है ना पाया जाएगा एक सेल ऑर्गेनेल जिसमें भरा होता है जहर, जिसे हम हिप्नोटॉक्सिन कहते हैं, और उसी में डूबा रहता है एक आपका स्टिंगिंग हेयर जिसे हम थ्रेड कहते हैं। और ये मतलब जो है ना जो स्टिंगिंग जो मतलब जो है ना सॉरी स्टिंगिंग सेल के अंदर जो सेल ऑर्गेनेल है जिसमें ये जहर भरा हुआ है उसे हम नेमेटोसिस्ट कहते हैं, उसी को हम स्टिंगिंग कैप्सूल कहते हैं। हमने आपसे कहा ये डिफेंस मैकेनिज्म में हेल्प करेगा, एनकरेज में हेल्प करेगा, प्रे को पकड़ने में हेल्प करेगा। जनरली आप इस बात को समझें। उसके अलावा आपको मैं ये कहना चाहता हूं कि भाई यहां पर आपको पॉलिप और मेडुसा फॉर्म अलग-अलग भी देखने को मिल सकती है, एक साथ भी। पॉलिप फॉर्म बताइए सारे लोग, पॉलिप फॉर्म सिलेंड्रिकल है कि नहीं? पॉलिप फॉर्म सिलेंड्रिकल है, सेसाइल है, एसेक्सुअल है, स्टेटोसिस्ट नहीं है। जबकि मेडुसा फॉर्म जो है ना वो आपके अम्ब्रेला शेप है, फ्री स्विमिंग है, सेक्सुअल फॉर्म है, स्टेटोसिस्ट होगा। एग्जाम्पल बताइए मेडुसा का ऑरेला, ऑरेलिया है, जबकि हाइड्रा और Adamsia is the example of hydra और Adamsia is the example of polyp form. आप मुझे एक बात बताएं कि फिजियोलॉजी की अगर मैं तुमसे थोड़ी सी बात कर लूं तो बताओ डाइजेशन इसका कंप्लीट है इनकम्प्लीट? आंसर होगा इनकम्प्लीट। इंट्रासेलुलर या एक्स्ट्रा सेलुलर, तो आंसर होगा बोथ। आपसे पूछा जाए कि प्राइमरी इंट्रा या प्राइमरी एक्स्ट्रा, तो आप कहोगे प्राइमरी एक्स्ट्रा और सेकेंडरी इंट्रा। दूसरी बात, रेस्पिरेशन क्या होगा? नहीं, रेस्पिरेटरी सिस्टम नहीं होगा, एब्सेंट होगा। सर्कुलेटरी सिस्टम भी एब्सेंट। आपसे कहा जाए एक्सक्रीटरी सिस्टम भी एब्सेंट। और न्यूरॉन की बात करी जाए नर्वस सिस्टम की, तो यहां पर ए पोलर न्यूरॉन पाए जाते हैं। यहां पर सबसे पहले ए पोलर न्यूरॉन पाए गए। और यहां पर रिप्रोडक्शन कैसा है? दोनों, बोथ यूनिसेक्सुअल एंड बाइसेक्सुअल। यहां पर देख लो, यहां पर अगर मैं आगे की तुमसे बात करूं तो यहां पर आगे ले चलते हैं तो मेरे को रुको, आगे ले चलता हूं। यहां पर इसके एग्जाम्पल की बात आ गई। एग्जाम्पल से पहले अगर मैं तुमसे बात करें कि भाई एग्जाम्पल को, एग्जाम्पल को याद कैसे करेंगे, देखो आप एग्जाम्पल को याद करने का थोड़ा सा एक तरीका देख लो। फाइसेलिया पुर्तगीज और मैनवॉर, एडम्सिया, एडम्सिया को कहते हैं sea anemone, Pennatula, Pennatula sea pen, Gorgonia, Gorgonia sea fan, पंखा चलता गोल गोल, गॉर्गोनिया, और मेंड्राइना जिसे हम कहते हैं ब्रेन कोरल। आपको फाइसेलिया याद रखना है, एडम्सिया याद रखना है, पेनाटुला याद रखना है, गॉर्गोनिया, मेंड्राइना, ऊपर आया था ओबेलिया, ओरेलिया। सारे एग्जाम्पल आप मुझे बताएं, सारे एग्जाम्पल आप मुझे बताएं कि एग्जाम्पल की अगर मैं तुमसे बात करूं तो बताएं एग्जाम्पल, एग्जाम्पल की हम कहें क्या फाइसेलिया है, एडम्सिया है, पेनाटुला है, ऑरेलिया है, मेंड्राइना है, ओबेलिया है और हाइड्रा है। तो ये सारे एग्जाम्पल आप एक बार बनाकर आप आराम से लिख सकते हैं, ठीक है। चलो आगे चलते हैं और आगे का फाइलम क्या है हमारे पास, टीनोफोरा। टू टीनोफोरा। अब एक बात आप समझें कि टीनोफोरा पर हम लोग पहुंच रहे हैं, टीनोफोरा के बारे में बात की जाए तो टीनोफोरा है क्या। देखो सीलेंट्रेटा को जब फाइलम बना तो सीलेंट्रेटा को दो पार्टों में बांटा गया। सीलेंट्रेटा के दो भाई बने गए, जिसमें आपकी नीडोब्लास्ट सेल थी उसे निडेरिया बोला गया, और जिसमें कुछ नाइडोब्लास्ट सेल नहीं है तो उसे हम निडेरिया में नहीं रखे, उसे अलग निकाल दिए। लेकिन बाकी सब फीचर जो है ना ज्यादातर मतलब मैच करते हैं, कुछ फीचर डिफर करते हैं यहाँ पर, लेकिन हमने कहा कुछ जो डिफर करते हैं वो है बायोलुमिनेसेंस, है ना। तो ये सारी बातें आप देख पाएंगे। आगे देखो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है कि भाई फाइलम जो है ना वो आपका टीनोफोरा, फाइलम जो है ना वो टीनोफोरा में क्या लिखा हुआ है, तो टीनोफोरा की जब बात की जाए तो टीनोफोरा कॉमनली नोन है, जिसे हम सी वॉलनट कहते हैं, कॉम जेली कहते हैं। एक्सक्लूसिवली मैराइन होते हैं, मतलब एक्सक्लूसिवली मैराइन का मतलब यह है कि सिर्फ ये मरीन वाटर में ही मिलेंगे। और एक्सक्लूसिवली मरीन की बात करी जाए तो आपके पास तीन फाइलम जो याद रख लो एक्सक्लूसिवली मरीन, जिसमें हमने कहा टीनोफोरा, दूसरा एग्जाम्पल है उसके अलावा इकाइनोडर्मेटा, और तीसरा एग्जाम्पल है हेमिकॉर्डेटा। तीन एग्जाम्पल याद रखो, सबसे पहले इकाइनोडर्मेटा, उसके अलावा टीनोफोरा जो अपने अभी पढ़ रहे हैं, और तीसरा हेमिकॉर्डेटा। यहां पर बताओ सारे के सारे एक्वेटिक होंगे कि नहीं, हाँ या ना? सारे के सारे एक्वेटिक होंगे हाँ या ना? हमने कहा क्या बताओ एक्सक्लूसिवली मराइन होंगे, बोलो हाँ या ना। आप वहीं पर बोलते जाएं, आप सुनते जाएं। हमने कहा टिश्यू लेवल का बॉडी ऑर्गेनाइजेशन होगा, रेडियल सिमेट्री होगी, डिप्लोब्लास्टिक होगा, एसिलोमेट होगा, और ना जर्म और ना आपकी पाई जाएगी सेगमेंटेशन और ना होगा नोटोकॉर्ड। इतनी बात आपको क्लियर होती है तो बताइए। अगर यहां पर कुछ खास फीचर देखे जाएं तो देखो रेडियल सिमेट्री अभी बताया, डिप्लोब्लास्टिक बताया, organ with tissue level organisation.
अब देखो ये ऑर्गेनिज्म है with tissue grade level of organisation, the body bears 8 external row ciliated comb plate. यहां पर 8 सीलिएटेड कॉम्प्लेट पाई जाती है जिसपे सीलिया होता है, और वो सीलिया किसमें हेल्प करेंगे? सीलिया जो हेल्प करने वाले हैं वो लोकोमोशन में हेल्प करने वाले हैं। और वहीं पर एक स्पेशल सेल पाई जाती है जिसका नाम कोलोब्लास्ट सेल होता है। और ये कोलोब्लास्ट सेल क्या करते हैं? ये कोलोब्लास्ट सेल जो होते हैं वो हेल्प करते हैं आपके फूड को कैप्चर करने में। डाइजेशन इसका भी सीलेंट्रेट के लिए, सीलेंट्रेट की तरह बहुत एक्स्ट्रा और इंट्रासेलुलर है। इसकी खास प्रॉपर्टी है ये लाइट को एमिट करते हैं, बायोल्यूमिनेसेंस की प्रॉपर्टी पाई जाती है। ऐसा एनिमल जिसमें बायोल्यूमिनेसेंस की प्रॉपर्टी पाई जाती तो वो है आपका Ctenophora. The property of living organism emit light. और वेल मार्क्ड हम कर सकते हैं टीनोफोर्स को। Sex is not separate, sex separate नहीं है, मतलब सेपरेट नहीं है, बाइसेक्सुअल है। Reproduction takes place by the sexual means, fertilization external है और डेवलपमेंट कैसा है, इनडायरेक्ट। देख बेटा यार याद रखना आपको बड़ा इंपॉर्टेंट है, तीन चीजें याद रखना किसी भी फाइलम का। सबसे पहले उसका रिप्रोडक्शन कैसे होता है, वो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करता है, एसेक्सुअल करता है। दूसरा उसमें सेक्सुअल और मतलब उसमें एनिमल्स यूनिसेक्सुअल है या बाइसेक्सुअल है। तीसरा तरीका उसका फर्टिलाइजेशन कैसा है, इंटरनल है एक्सटर्नल है। फिर उसका डेवलपमेंट कैसा है, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट। और उसके एग्जाम्पल किसी भी फाइलम को चार फेज में कंप्लीट कर सकते हो। पहला लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन से लेकर आपके सेगमेंटेशन नोटोकॉर्ड तक, मतलब पहला बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन। दूसरा उसका कोई एक खास फीचर, जैसे कि water canal system found in the Porifera. उसी तरीके से अगर मैं सीलेंट्रेटा की बात करूं, सीलेंट्रेटा में आपके पॉलिप और मेडुसा फॉर्म का पाया जाना, मेटा, मेटाजेनेसिस का पाया जाना, है ना। तो ये तरीके का बात। हम टीनोफोरा की बात करें, बायोल्यूमिनेसेंस का पाया जाना। और तीसरी बात जो मैं आपको याद रखना, रिप्रोडक्शन, फर्टिलाइजेशन, डेवलपमेंट। और आखिरी में चौथे पॉइंट होंगे एग्जाम्पल। आप सारे फाइलम को इस तरह से एक चार्ट बनाए, आराम से कंप्लीट हो जाएंगे। आगे चलें, देखो एग्जाम्पल क्या है, प्लूरोब्रैकिया और टीनोप्लाना। इसके एग्जाम्पल क्या है, प्लूरोब्रैकिया और टीनोप्लाना, दो ही एग्जाम्पल है, आपको जल्दी से याद भी रखने पड़ेंगे। आगे चलते हैं। आगे चलने पर हमारे पास एग्जाम्पल क्या है, हमारे पास जो अगला फाइलम है उसका नाम है प्लेटीहेल्मिन्थेस। प्लेटीहेल्मिन्थेस को हम फ्लैट वॉर्म भी कहते हैं। प्लेटीहेल्मिन्थेस को हम क्या कह रहे हैं, फ्लैट वॉर्म। बेटा बात सुनो, हमने कहा चलो हैबिटाट की बात करते हैं। हैबिटाट इसका टेरेस्ट्रियल हो गया है, अभी तक सारे एक्वेटिक थे, लेकिन अभी भी यहां पर टेरेस्ट्रियल तो हुआ है लेकिन एक्वेटिक है, अभी भी मोस्टली एक्वेटिक है। टेरेस्ट्रियल है, एक्वेटिक है, फ्री लिविंग है और पैरासाइट है। देखो यहाँ के आने वाले फाइलम तीन, जिसका नाम है प्लेटीहेल्मिन्थेस, एस्केहेल्मिन्थेस और एनेलिडा, इनके हैबिटाट के बारे में बात जब करेंगे तो यहां पर जब हम बात करेंगे पैरासाइट को लेकर तीनों की बात करेंगे। पहला पैरासाइट, अगर मैं प्लेटीहेल्मिन्थेस की बात करूं तो हम कहेंगे मोस्टली एंडोपैरासाइट है।
जब हम एस्केल्मिन्थीस की बात करेंगे तो हम कहेंगे वो पैरासाइट हैं बोथ एनिमल और प्लांट। और जब मैं एनालिडा की बात करूंगा तो वहां पर हो जाएंगे पैरासाइट तो हैं लेकिन कुछ हैं और वो भी एक्टोपैरासाइट है। फिर से सुनो, most of the endoparasite comes under the Platyhelminthes, parasite both animal and plant Aschelminthes, और रेयरली मतलब या कम है, कुछ है पैरासाइट, और वो भी कैसे आपके वो हैं आपके एक्टोपैरासाइट। तो ये तीनों बात आप याद रखो एक साथ। उसके अलावा ऑर्गन या ऑर्गन सिस्टम लेवल का बॉडी ऑर्गेनाइजेशन, कहां पे आ गए हम लोग? प्लेटीहेलमिन्थेस पर। आप मुझे बताइए इसमें सिमेट्री कैसी होगी? Bilateral, bilateral symmetry first time are seen Platyhelminthes. हमने आपसे कहा इससे पहले रेडियल सिमेट्री चल रही थी और उससे पहले एसिमेट्रिकल था। फर्स्ट रेडियल सिमेट्रिकल एनिमल आपका आंसर होगा coelenterate. First bilateral symmetrical answer होगा आपके पास, आपके पास आंसर होगा प्लेटीहेलमिन्थेस। ये ट्रिप्लोब्लास्टिक है, ट्रिप्लोब्लास्टिक। अभी तक सब कैसे थे? डिप्लोब्लास्टिक। उसके अलावा हमने आपसे कहा यहां पर एसिलोमेट कंडीशन है, सॉलिड मेसोडर्म है। हमने कहा कभी भी अगर सिलोम बनाना है तो मेसोडर्म की सेल को स्प्लिट होकर जगह बनाना होगा। अगर ये सॉलिड हो जाए और जगह ना बना पाए और वो अपनी जगह से स्प्लिट ना हो तो अंदर कैविटी नहीं पाई जाएगी। तो कैविटी नहीं होगी तो हमने कहा कि तुम एसिलोमेट हो। अभी भी यहां पर सेगमेंटेशन नहीं है और नोटोकॉर्ड भी अभी यहां पर नहीं है, लेकिन पैरासिटिक एडाप्टेशन यहां पर देखने को मिलेंगे क्योंकि पैरासाइट है ज्यादातर। और पैरासिटिक एडाप्टेशन क्या होते हैं कि जैसे पैरासाइट कोई भी किसी के ऊपर है और ज्यादातर एंडोपैरासाइट है तो क्या उसे लोकोमोटरी स्ट्रक्चर की जरूरत है? नहीं है। इसका मतलब जो एंडोपैरासाइट होंगे उसमें लोकोमोटरी स्ट्रक्चर्स नहीं होंगे। क्या उसमें सेंसरी ऑर्गन की जरूरत है? अरे भैया जब वो अंदर ही रहेगा और हमेशा अपने होस्ट के साथ ही जाएगा तो उसे सेंस करने की क्या जरूरत? सेंसरी ऑर्गन्स भी नहीं होंगे। हमने कहा कि एलिमेंट्री कैनाल होगी, उसका डाइजेस्टिव सिस्टम होगा, अरे पचा पचाया फूड ही सक करेगा तो क्यों फालतू में एलिमेंट्री कैनाल रखेगा? एलिमेंट्री कैनाल भी नहीं होगी। आप सोचो कि बस उसके पास होंगे स्पेशल एडाप्टेशन के तौर पर उस, उस होस्ट से वो जुड़ा रहे, लटका रहे, चिपका रहे, उसके लिए हुक्स होंगे और वो डाइजेस्टिव फूड को सक करता रहे तो सकर होंगे। बताओ पैरासिटिक अडाप्टेशन बताइए, क्या उसमें लोकोमोटरी स्ट्रक्चर होंगे? हाँ या ना? जल्दी जवाब दें। लोकोमोटरी स्ट्रक्चर्स होंगे क्या? नहीं। हमने कहा डाइजेस्टिव सिस्टम होगा क्या? नहीं। हमने कहा अटैचमेंट के लिए हुक्स होंगे? बोलो हाँ। और उससे हमने कहा सकर होंगे क्या? बिल्कुल होंगे। और वहां के एनवायरमेंट से बचने के लिए उसके ऊपर थिक कवरिंग होगी, जिसे हम कह सकते हैं थिक क्यूटिकल। ये सब आपके पैरासिटिक अडाप्टेशन है। कैसे अडाप्टेशन? Parasitic adaptation. चलो आगे चलते हैं। आगे देखो लिखा हुआ है कि भैया ये डोर्सो वेंट्रली फ्लैटेंड बॉडी होती है इनकी। कैसी बॉडी है? डोर्सो वेंट्रली फ्लैटेंड बॉडी है, इसी वजह से इसे हम फ्लैट वॉर्म कहते हैं। मोस्टली एंडोपैरासाइट होते हैं, गोला बना लेना। यहां पर लिखा हुआ है एनिमल्स इंक्लूडिंग ह्यूमन बॉडी और ह्यूमन बींग्स, मतलब यहां पर पाए जाते हैं वो ह्यूमन बींग्स में भी पाए जाते हैं और एनिमल्स में भी। फ्लैट वॉर्म बायलैटरल सिमेट्रिकल होते हैं, ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं, एसिलोमेट होते हैं विद ऑर्गन लेवल का ऑर्गेनाइजेशन। हमने कहा था यहां पर प्लेटीहेलमिन्थीस के लिए ऑर्गन और ऑर्गन सिस्टम पीछे टेबल में दिया हुआ है।
आप यहां पर देखो हुक्स और सकर पाए जाएंगे पैरासिटिक फॉर्म में। Some of them absorb nutrients from the host directly through their body surface. हमने कहा वो सकर्स की तरह करेगा। स्पेशलाइज सेल इसमें पाई जाएंगी जो एक्सक्रीशन में हेल्प करेंगी, जिसे हम कहेंगे फ्लेम सेल। याद रखना, सबसे पहले एक्सक्रीशन के लिए सेल किसी में बनी है तो वो प्लेटीहेल्मिन्थेस में, उस सेल का नाम क्या है? Flame cell. इसके बाद एस्केहेल्मिन्थीस में रेनेट सेल, उसके बाद एनालिडा में प्रोटोनेफ्रीडिया, सॉरी फ्लेम सेल को प्रोटोनेफ्रीडिया कहते हैं, लेकिन वहां पर पाए जाएंगे नेफ्रीडिया। ठीक है, आप यहां पर समझें कि भैया फ्लेम सेल हेल्प करेंगे ऑस्मोरेगुलेशन में और एक्सक्रीशन में। सेक्सेस यहां पर सेपरेट नहीं होंगे, सेक्सेस सेपरेट नहीं होंगे तो कैसे होंगे? बाइसेक्सुअल। फर्टिलाइजेशन कैसा होगा? इंटरनल। डेवलपमेंट कैसा है? Through the many larval stage. इसका मतलब लार्वल स्टेज से है तो बताओ डेवलपमेंट कैसा होने वाला है? इनडायरेक्ट। एग्जाम्पल देखो प्लेनेरिया, प्लेनेरिया जो इसका एग्जाम्पल है उसमें हाई रीजनरेशन की कैपेसिटी पाई जाती है, और ये क्वेश्चन दो बार पूछा जा सका जा चुका है। ऐसा एनिमल बताइए जिसमें रीजनरेशन की पावर पाई जाती, ऐसा एनिमल बताइए जिसमें एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन देखने को मिल जाता, प्लेनेरिया। प्लेनेरिया में आपकी हाई रीजनरेशन पावर पाई जाती और प्लेनेरिया में हाई रीजनरेशन पावर के लिए बड़ा फेमस है। एग्जाम्पल टीनिया सोलियम, टेपवर्म और फेसियोला, जिसे हम कहते हैं लिवर फ्लूक। क्या कहते हैं? फेसियोला, जिसे हम क्या कहते हैं? लिवर फ्लूक, और टीनिया जिसे हम कहते हैं टेपवर्म। ये वाला जो आपका एग्जाम्पल है, ये वाला, ये आपका हो गया टेपवर्म और ये हो गया लिवर फ्लूक। आगे चलते हैं। आगे चलने के बाद हमने कहा प्लेटीहेल्मिन्थेस के बाद हमारे पास अगला फाइलम कौन सा है? अगला फाइलम है हमारे पास एस्केहेल्मिन्थेस। अगला phylum Aschelminthes, flame cell, protonephridia, सोलेनो, सही कह रहे हैं राहुल कुमार, बिल्कुल सही। हाई रीजनरेशन की पावर। हमने आपसे कहा एस्केहेल्मिन्थेस की बात करी जाए तो एस्केहेल्मिन्थेस सबसे पहले हमने अभी कहा था आपसे कि ये भी एक्वेटिक होंगे, टेरेस्ट्रियल होंगे, पैरासाइट होंगे, लेकिन पैरासाइट होंगे बोथ एनिमल एंड प्लांट, दोनों एनिमल और प्लांट दोनों पर पैरासाइट है, तो नाम लेना एस्केहेल्मिन्थेस। बताओ यहां पर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन क्या होगा? ऑर्गन सिस्टम लेवल का ऑर्गेनाइजेशन होगा, ऑर्गन सिस्टम का लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होगा, बायलेटरल सिमेट्री होगी, ट्रिप्लोब्लास्टिक होगा, सीडोसिलोमेट होगा। क्या यहां पर सेगमेंटेशन देखने को मिलेगा या नो? जल्दी बताओ। यहां पर आपको देखने को मिलेगा सेगमेंटेशन, हाँ या ना? सेगमेंटेशन देखने को नहीं मिलेगा, बिल्कुल सही जवाब सुमन कुमारी। राहुल कुमार, आपने कहा नोटोकॉर्ड भी यहां देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन यहां पर आपको tube with in tube system देखने को मिल जाएगा, क्योंकि पहली बार कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम सीन हुआ था एस्केल्मिन्थेस में, लेकिन अभी तक प्लेटीहेल्मिन्थेस तक आपके पास इनकम्प्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम चल रहा था, जिसमें सिर्फ एक ही ओपनिंग थी एलिमेंट्री कैनाल में, और अगर एक ही ओपनिंग होती है एलिमेंट्री कैनाल में तो नाम क्या होता है उसका? नाम क्या होता है? ऐसे बॉडी प्लान को हम ब्लाइंड सेक बॉडी प्लान कहते हैं।
ठीक है, चलो देखो इसमें क्या लिखा है। यहाँ पर देखो जल्दी से देखें हम लोग कौन सा फाइलम आ गया, एस्केलमिन्थेस। एस्केलमिन्थेस की बात करी जाए सर्कुलर माउथ होता है और इसी सर्कुलर माउथ मतलब क्रॉस सेक्शन से काटेंगे, that's why इसी को हम क्या कहते हैं, राउंड वॉर्म। उसे क्या बोला था, डोर्सोवेंट्रली फ्लैटेंड बॉडी, उसे हम कहा, कहा क्या कहा था, फ्लैट वॉर्म। इसे काटोगे तो राउंड क्रॉस सेक्शन मिलेगा, that's why इसे हम कहते हैं round worm. May be free living, aquatic, terrestrial, parasitic on both animal and plant. Important line, round है वो round worm have organ system level of body organisation, bilateral symmetry, triploblastic, pseudocoelomate. Question आ चुका 2010 में। एलिमेंट्री कैनाल इज कंप्लीट। और यहां पर पाई जाती है muscular pharynx, important important important. Muscular pharynx कहां पाई जाती है, तो एग्जांपल होगा Aschelminthes. Excretory tubes remove wastage from the cavity through the external pore, इसी को हम कहते हैं रेनेट सेल। रेनेट सेल में ही एक एच शेप की ट्यूब होती है जिसमें एक एक्सक्रीटरी पोर होता है, जिसे हम कहते हैं आपके रेनेट सेल। सेक्सेस यहां पर सेपरेट हैं, सेपरेट हैं तो इसका मतलब डायोसियस मतलब unisexual, male and female are distinct. Distinct का मतलब यह भी है कि मेल और फीमेल को देखकर पहचान सकते हो। अगर मेल और फीमेल को एक्सटर्नली देखकर हम पहचान सकते हैं तो इस फिनोमिना को सेक्सुअल डायामॉर्फिज्म कहते हैं। क्या कहते हैं बेटा, सेक्सुअल डायामॉर्फिज्म। आप इसे देखो, एक छोटा वाला दिख रहा है, जो छोटा है वो है मेल, जो बड़ी है वो है फीमेल, लेकिन ये छोटा है लेकिन टेढ़ा है, इसकी पूंछ टेढ़ी होती है लेकिन ये बड़ी है और पूंछ सीधी है। तो यहां पर आप इस फोटो को देखकर पहचान जाना कौन सा मेल एस्कैरिस है और कौन सा फीमेल। तो यहाँ का भैया यहाँ पर डिस्टिंक्ट होते हैं ऑफन मेल और फीमेल, मतलब मेल फीमेल लॉन्गर है then the male. Fertilisation internal है, फर्टिलाइजेशन कैसा है यहाँ पर, internal. Development may be direct, may be direct लिखा हुआ है, मतलब यहां पर डायरेक्ट भी हो सकता है और इनडायरेक्ट भी। यंग वंस रिजेंबल करेगा एडल्ट की तरह, और यहां पर कह रहा है कि इनडायरेक्ट। तो देखो मे बी डायरेक्ट, जैसे कि हम बात करें मतलब जो है ना, और यहां पर इनडायरेक्ट मतलब डेवलपमेंट इनडायरेक्ट और डायरेक्ट दोनों है। एग्जाम्पल की बात करी जाए एस्केरिस, जिसमें नाम आता है राउंड वॉर्म का, दूसरा वुचरेरिया जिसे हम कहते हैं फाइलेरियल वॉर्म। हम तुम्हें बीमारी आगे बताएंगे, फाइलेरिया, एलिफेंटियोसिस, उसके पीछे निमेटोड होता है, एनसाइलोस्टोमा, हुक वॉर्म, ठीक है। ऐसे ही और भी वॉर्म होते हैं जिसमें हम नाम लेते हैं जैसे कि लोआ लोआ, जिसे हम कहते हैं आई वॉर्म, एंट्रोबियस जिसे हम कहते हैं सीट वॉर्म, है ना। तो इस तरह के आप एग्जाम्पल याद रखिएगा। आगे चलते हैं, आगे चलने पर हमारे पास कौन सा फाइलम आएगा, एस्केलमिन्थेस के बाद, एस्केलमिन्थेस के बाद अगला फाइलम, अगला फाइलम है हमारे पास एनिलिडा।
एनालिडा के बारे में अगर मैं तुमसे पूछूं तो आप मुझे बताओ, क्या हैबिट और हैबिटाट में एनालिडा एक्वेटिक है कि नहीं? They are, they may be aquatic, terrestrial, लेकिन हमने कहा एक्वेटिक के साथ साथ ये मरीन वाटर और फ्रेश वाटर दोनों में हो सकते हैं, टेरेस्ट्रियल हो सकते हैं, फ्री लिविंग हो सकते हैं, और कुछ पैरासाइट भी हैं। लेकिन उस पैरासाइट में मोस्टली कैसे हैं? एक्टोपैरासाइट। उस पैरासाइट में मोस्टली कैसे हैं? हमने कहा मोस्टली एक्टोपैरासाइट है। ऑर्गन सिस्टम लेवल का ऑर्गेनाइजेशन है। हमने कहा बायलेटरल सिमेट्री है, ट्रिप्लोब्लास्टिक है। जर्म लेयर कितनी? जर्म लेयर तीनों है, ट्रिप्लोब्लास्टिक है। हमने कहा यूसिलोमेट है, सेगमेंटेशन पाया जा रहा है, true segmentation, metamerism, true segmentation are found. हमने आपसे कहा नोटोकॉर्ड अभी भी एब्सेंट है, नोटोकॉर्ड एब्सेंट है तो बताओ, हमने कहा बताओ कॉर्डेट में आएगा नॉन कॉर्डेट में, तो आंसर होगा नॉन कॉर्डेट। हमने कहा यहां पर body plan tube within tube, जो कि एस्केलमिन्थेस में ही पाना जाना शुरू हो गया था, तो यहां पर भी क्या होगा? Tube within tube body plan है। आप मुझे बताएं कि अगर मैं आपसे बात करूं तो स्पेशल यहां पर बात यह हो गई कि कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम है, तो डाइजेशन कैसा करेगा? सारे लोग जवाब दें। कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम है तो डाइजेशन कैसा करेगा, एक्स्ट्रा सेलुलर या intra cellular? Complete digestive system है, कैसा डाइजेशन करेगा? डाइजेशन इंट्रा या एक्स्ट्रा? अरे संगीता, संगीता कह रही है कि इनकम्प्लीट डाइजेस्टिव नहीं भैया, कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम है, कंप्लीट है, कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम है तो भैया एग्जाम पर डाइजेशन करेगा, इंट्रा नहीं एक्स्ट्रा भाई। बेटा intracellular digestion are found the Porifera, intra और एक्स्ट्रा दोनों पाया जाएगा सिलेंट्रेटा। उसके बाद सारे के सारे टीनोफोरा के बाद अगर मैं प्लेटी हेलमिन्थेस तक जाऊं, प्लेटी हेलमिन्थेस से लेकर कॉर्डेटा तक सब एक्स्ट्रा सेलुलर डाइजेशन ही करेंगे, ना कि इंट्रा। बेटा गलत कर रहे हो। <clears throat> आगे चलें, रेस्पिरेटरी सिस्टम, रेस्पिरेशन यहां पर मॉइस्ट क्यूटिकल से होता है, मॉइस्ट क्यूटिकल रेस्पिरेशन के लिए होता है। सर्कुलेटरी सिस्टम यहां पर यूजुअली क्लोज होता है। यहां का सर्कुलेटरी सिस्टम में जो ब्लड है, ब्लड रेड कलर का होता है due to the presence of haemoglobin, जो कि डिसॉल्व होता है प्लाज्मा में। अगर मैं एक्सक्रीशन की बात करूं तो एक्सक्रीशन के लिए नेफ्रीडिया पाया जाता है। अगर मैं बात करूं नर्वस सिस्टम की तो डबल है, हॉलो है, वेंट्रल सॉरी डबल है, सॉलिड है और वेंट्रल साइड है, और यहाँ पे नर्व रिंग भी देखने को मिलेगी। आप देखो यहाँ पर क्या बात कर रहे हैं, जल्दी से यहाँ के अकॉर्डिंग बात कर लेते हैं हम लोग जल्दी से। यहाँ के अकॉर्डिंग क्या लिखा हुआ है देखो, they may be aquatic, marine और फ्रेश वाटर, टेरेस्ट्रियल हो सकते हैं, फ्री लिविंग हो सकते हैं, समटाइम पैरासाइट भी हैं। They exhibit organ system level का ऑर्गेनाइजेशन क्वेश्चन आ चुका है 2019 में, लिखा हुआ है। फिर बायलेटरल सिमेट्री है, they are triploblastic metamerically segmented body है, सीलोमेट एनिमल है, their body surface is distinctly marked into segments. हमने कहा था यहाँ मेटामियर्स देखने को मिलेंगे, हमने कहा एक्सटर्नली और इंटरनली दोनों सेगमेंटेशन देखने को मिल सकते हैं।
फाइलम जो नेम है एनिलिडा किससे आया है? क्योंकि ये लैटिन वर्ड होता है एन्यूल्स, जिसका मतलब होता है लिटिल रिंग्स, है ना। Possess longitudinal and circular muscle जो कि हेल्प करेंगी लोकोमोशन में। ये दो स्पेशल मसल होती हैं जो लोकोमोशन में हेल्प करने वाली हैं। कौन कौन? लॉन्गिट्यूडनल और सर्कुलर मसल। एक्वाटिक एनालिड्स जो होते हैं उसमें जैसे कि नैरिस के नाम लिया जाए, नैरिस में लेटरल अपेंडेजेस पाए जाते हैं जिससे हम कहते हैं पैरापोडिया। ये देखो नैरिस का फोटो है, ये लेटरल अपेंडेजेस पाए जा रहे हैं और ये लेटरल अपेंडेजेस क्या है? पैरापोडिया, जो कि हेल्प करेंगे स्विमिंग में। किसमें हेल्प करेंगे? स्विमिंग में। क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम पाया जाएगा यहाँ पर। और यहाँ पर नेफ्रीडिया, नेफ्रीडिया की बात करी जाए तो सिंगल को हम नेफ्रीडियम कहेंगे जो कि हेल्प करेगा ऑस्मोरेगुलेशन में और एक्सक्रीशन में। देख बेटा, नेफ्रीडिया पहली ऐसी स्ट्रक्चर थी जो एक्सक्रीशन में हेल्प कर रही थी। सर यहाँ पर हर जगह ऑस्मोरेगुलेशन के साथ एक्सक्रीशन लिखा होता है। हमने कहा ऑस्मोरेगुलेशन का मतलब होता है आयनिक बैलेंस, एक्सक्रीशन का मतलब होता है आयनिक बैलेंस के साथ साथ नाइट्रोजनस वेस्ट का रिमूवल। और जब मतलब आयनिक बैलेंस के साथ साथ नाइट्रोजनस वेस्ट के रिमूवल शुरू हो जाए तो ब्रॉडर टर्म यूज करते हैं एक्सक्रीशन। तो जब से नेफ्रीडिया पाया जाना शुरू हुआ तब से वो ऑस्मोरेगुलेशन के साथ साथ एक्सक्रीशन भी करने लगा। इसका मतलब अगर मैं एक्सक्रीशन ही बोलूं तो दोनों बात कवर हो जाती हैं, लेकिन अगर सिर्फ ऑस्मोरेगुलेशन बोल रहा हूं तो वो सिर्फ आयनिक बैलेंस है, ना कि नाइट्रोजनस वेस्ट का रिमूवल। लेकिन आप लिख देते हैं तो एक अलग बात है, लिख देते हैं कभी-कभी ये लोग। Neural system consist of paired ganglia. Neural system जो होता है पेयर्ड गैंग्लिया पाया जाता है, सिंगल को गैंग्लियन कहते हैं। और आपको मैं जब नर्वस सिस्टम की बात करता हूं तो वहां पर गैंग्लिया की बात करते हैं। Cluster of cyton, cluster of cyton in the PNS is called ganglia. तो हम आपसे कहें कि connected by the lateral nerve और डबल वेंट्रल नर्व कॉर्ड पाई जाती। एग्जाम्पल के तौर पर वहां पर जो नैरिस की बात कर रहे हैं, नैरिस की बात जो कर रहे हैं वहां पर देखो, नैरिस की जो बात कर रहे हैं यहां पर, तो नैरिस एक्वेटिक फॉर्म है और डायोसियस है। डायोसियस का मतलब क्या होता है? यूनिसेक्सुअल है बाइसेक्सुअल, जल्दी बताओ। नैरिस के लिए पॉइंट बताओ, डायोसियस या मोनोइसियस। तो हमने कहा यहां पर तो डायोसियस लिखा, यूनिसेक्सुअल या बाइसेक्सुअल? नैरिस यूनिसेक्सुअल या बाइसेक्सुअल? नैरिस यूनिसेक्सुअल होता है। आगे देखो यहां पर अगर मैं बात करूं अर्थवॉर्म और लीचेस, मोनोइसियस, मोनोइसियस का मतलब बाइसेक्सुअल, और रिप्रोडक्शन ये क्या करेंगे? सेक्सुअल करेंगे। एग्जाम्पल के तौर पर नेरिस, फेरेटिमा, पोस्टमा मतलब अर्थवॉर्म, हेरिडोनेरिया जिसे हम ब्लड सकिंग लीच कहते हैं। बेटा एक बात याद रखना, वो बात ये है कि नेरिस के बारे में अगर तुमसे बात करी जाए तो नेरिस एक्वेटिक फॉर्म है, नेरिस में पैरापोडिया है जो कि हेल्प करेंगे स्विमिंग में। नेरिस यूनिसेक्सुअल है, मतलब जबकि अर्थवॉर्म कैसा है, बाइसेक्सुअल है। आपसे कहा जाए कि अगर मैं फिर भी बात करूं फर्टिलाइजेशन कैसा है, इंटरनल और एक्सटर्नल दोनों टाइप का हो सकता है, लेकिन अर्थवॉर्म एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन करेगा। हमने कहा डेवलपमेंट एनिलिडा में डायरेक्ट और इनडायरेक्ट दोनों देखने को मिल सकता है, लेकिन अर्थवॉर्म में ये डेवलपमेंट डायरेक्ट होगा। डायरेक्ट का मतलब यहां पर लार्वा नहीं मिलता in the case of earthworm, लेकिन नेरिस का डेवलपमेंट इनडायरेक्ट होता है और वहां पर लार्वा देखने को मिलेगा और उस लार्वा का नाम होता है ट्रोकोफोर लार्वा। याद रखोगे कि नहीं? आगे चलो देखो, ये वाला फाइलम हो गया एनिलिडा। एनिलिडा के बाद अगला फाइलम, अगला फाइलम है हमारे पास आर्थ्रोपोडा। आर्थ्रोपोडा की बात करी जाए, देखो आर्थ्रोपोडा के बारे में सबसे पहली बात कि भाई लार्जेस्ट फाइलम है आपके एनिमेलिया का, और कहा जाता है इसमें इंसेक्ट आते हैं। वही 1.7 टू 1.8 मिलियन में 1.2 मिलियन Animal है, उसमें से 70% अकेले इंसेक्ट हैं। उसमें से कहा जाता है कि two third of all named species on the earth arthropod है। ऑर्गन सिस्टम लेवल का ऑर्गेनाइजेशन है, बायलेटरल सिमेट्री है, सीलोमेट Animal है और इसकी एक्सोस्केलेटन काइटन का बना होता है और chitin is the monomer unit of chitin क्या है, एक आपका नाइट्रोजनस पॉलीसेकेराइड होता है, कॉम्प्लेक्स पॉलीसेकेराइड है। काइटिनस की मोनोमर यूनिट होती है एन एसिटाइल ग्लूकोसामीन। आपसे लिखा हुआ बॉडी तीन पार्टों में बटी हुई, हेड, थोरेक्स और एब्डोमेन। यहां पर ज्वाइंटेड अपेंडेजेस होते हैं और ज्वाइंट का मतलब ही आर्थ्रोज होता है और अपेंडेजेस का मतलब पोडा। यह ज्वाइंटेड अपेंडेजेस के नाम पे ही इसका नाम आर्थ्रोपोडा है। रेस्पिरेटरी सिस्टम, यहाँ पर क्या रेस्पिरेशन किसके थ्रू, गिल्स के थ्रू। अगर कहा जाए कि रेस्पिरेटरी सिस्टम सबसे पहले किसमें सीन हुआ तो आंसर होता है आर्थ्रोपोडा। आंसर क्या होता है, आर्थ्रोपोडा। उसके अलावा यहाँ पर बुक गिल्स भी देखने को मिलेंगे, बुक लंग्स भी देखने को मिलेंगे और ट्रैकियल सिस्टम। आपसे कहा जाए कि इंसेक्टा मतलब कॉकरोच में किस तरह का रेस्पिरेटरी सिस्टम आपको देखने को मिलेगा, तो रेस्पिरेटरी सिस्टम आपको देखने को मिलेगा, बताओ कैसा रेस्पिरेटरी सिस्टम आपको ट्रैकियल ट्यूब से देखने को मिलेगा, इंसेक्ट मतलब कॉकरोच। लेकिन यहां पर नाम लिखे हुए हैं गिल्स के द्वारा। गिल्स किसके द्वारा, गिल्स से कौन रेस्पायर करेगा, तो यहां पर एग्जांपल एक मिलेगा प्रॉन। प्रॉन जिसे हम कहते हैं एक्वेटिक आर्थ्रोपोड। एक एग्जांपल यहां पर बुक गिल्स लिखा है। बुक गिल्स में आपके पास एग्जांपल होगा किंग क्रैब लिमुलस, जिसे हम लिविंग फॉसिल भी कहते हैं। और बुक लंग्स यहां पर एग्जांपल लिखा हुआ है रेस्पिरेशन में, जिसमें बुक लंग्स होता है स्कॉर्पियन अरेक्निडा। आगे देखो यहाँ पर सर्कुलेटरी सिस्टम यहाँ पर ओपन टाइप है, पहले ही बता चुका हूं। सेंसरी ऑर्गन के तौर पर यहाँ पर एंटीना है, आईज है, कंपाउंड आई होती है और सिंपल आई। लेकिन काम की आई जो होती है फंक्शनल आई, कंपाउंड आई, एक आई में 2000 ओमेटीडिया होते हैं। यहाँ पर स्टेटोसिस्ट पाया जाता है, बैलेंसिंग ऑर्गन। और यहाँ पर एक्सक्रीशन किसके थ्रू कर रहा है, मैल्पीगियन ट्यूब्यूल के। और यूरिक एसिड का रिमूवल करते हैं, यूरिकोटेलिक होते हैं आपके इंसेक्टा।
आगे लिखा हुआ है देयर आर मोस्टली डायोसियस, मतलब यूनिसेक्सुअल है। फर्टिलाइजेशन यूजुअली कैसा है, internal. They are mostly oviparous, mostly अंडे देंगे। और डेवलपमेंट में भी डायरेक्ट और इनडायरेक्ट, मतलब डेवलपमेंट डायरेक्ट भी हो सकता है और इनडायरेक्ट भी हो सकता है। और यहाँ पर देखो, यहाँ पर देखो, यहाँ पर एग्जाम्पल के तौर पर आप क्या देख सकते हो, हनी बी। यहाँ पर एग्जाम्पल को कुछ उनके इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस या फिर कुछ फंक्शन के हिसाब से बांट दिया गया। जैसे कि इकोनॉमिकली इंपॉर्टेंट इंसेक्ट क्या है, एपिस इंडिका, मतलब हम बात करेंगे हनी बी, बॉम्बैक्स मोराई जिसे हम सिल्क वॉर्म, लैसिफर, लैक इंसेक्ट, ये इकोनॉमिकली इंपॉर्टेंट इंसेक्ट है। इससे हमें क्या प्राप्त होगा, इससे हमें प्राप्त होगा हनी, इससे हमें प्राप्त हो जाएगा सिल्क, है ना। वेक्टर्स के तौर पर बात करी जाए तो एनाफ्लीज, हमने कहा क्यूलेक्स, एडीज, एनाफ्लीज बताओ और क्यूलेक्स बताओ और एडीज बताओ, ये तीनों मच्छर कौन कौन सी, कौन कौन से मतलब बुखार को लाएंगे। हाँ सही कह रहे हो, झींगा मछली। आप मुझे बताएं एग्जाम्पल के तौर पर आपको एनाफ्लीज लिखा हुआ है, यहां पर क्यूलेक्स लिखा हुआ है और एडीज लिखा हुआ है, तो आप मुझे क्या बता सकते हैं कि बताओ ये फीवर के बारे में अगर मैं तुमसे बात करूं तो एनाफ्लीज कौन सा फीवर लाएगा, क्यूलेक्स कौन सा लाएगा, और अरे वाह एनाफ्लीज मलेरिया, फाइलेरिया और फिर dengue. Very good very good very good very good. आगे देखो यहां पर, यहां पर लिखा हुआ है ग्रेगेरियस पेस्ट, एक साथ झुंड बनाकर काम करते हैं, लोकस्टा, और लिविंग फॉसिल के तौर पर लिमुलस है जिसे हम किंग क्रैब कहते हैं। आप इस बारे में याद रखो, आर्थ्रोपोडा, आर्थ्रोपोडा जो है आपके ये एग्जाम्पल बहुत इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन यहां से आ जाता है तो 2019 में भी आया हुआ है और 20 में भी। आगे चलें, अगला फाइलम हमारे पास मोलस्का। मोलस्का के बारे में बात करें, सेकंड लार्जेस्ट फाइलम है बेटा ये। मोलस्का कैसा फाइलम है, सेकंड लार्जेस्ट फाइलम है। और यहां पर मोलस्का टेरेस्ट्रियल है, एक्वेटिक है, फ्रेश वाटर और मरीन वाटर है। Having, having organ system level of organisation आपको पहले से पता है। बायलैटरल सिमेट्री होगी आपको पहले से पता है, ट्रिप्लोब्लास्टिक होगा और सीलोमेट होगा। Body is covered by calcareous shell, unsegmented with a distinct, distinct head, muscular foot और विसरल हम्प। मतलब आर्थ्रोपोडा की बॉडी हेड, थोरैक्स और एब्डोमेन में बटी है, लेकिन मोलस्का की बॉडी हेड, मस्कुलर फुट और विसरल हम्प में बटी हुई है। यहीं पर एक मेंटल कैविटी पाई जाती है, मेंटल कैविटी में विसरल ऑर्गन होते हैं और मेंटल कैविटी जो है ना विसरल हम्प जो हमने कहा उसके ऊपर कैलकेरियस कवरिंग होती है कैल्शियम कार्बोनेट की। ठीक, अब मैं आपसे कहूं कि एक मेंटल कैविटी होती है, मेंटल कैविटी में आपके पास एक फेदर लाइक गिल्स होते हैं जिसे हम कहते हैं टिनिडिया। वो फेदर लाइक गिल्स एक्सक्रीशन और रेस्पिरेशन में हेल्प करते हैं।
तो आप यहाँ पर देखो a soft and spongy layer skin की फॉर्म में होती है, जिसे हम मेंटल कहते हैं, और वो कहाँ होती है? Over the visceral hump. Visceral hump के ऊपर की तरफ, अंदर की तरफ होती है, उसके ऊपर आपका हम्प देखने को मिलता है। The space between hump and the mantle cavity is called, मतलब मेंटल और इस हम्प के बीच की कैविटी को हम कहते हैं मेंटल कैविटी। इसी में पाया जाता है फेदर लाइक गिल्स, और जो कि प्रेजेंट होता है इसी का नाम होता है टीनीडिया, और they have respiratory and excretory functions, और the anterior head region sensory tentacles पाए जाते हैं, और इसी के ऊपर आँखें पाई जाती हैं। और फिर लिखा हुआ है the mouth contains file like rasping organ, ये इंपॉर्टेंट बात है, फाइल लाइक रेस्पिंग ऑर्गन इसके माउथ में पाया जाता है, जिसे हम रेडुला कहते हैं, जिसे हम क्या कहते हैं? रेडुला। रेडुला कहां पाया जाता है? एग्जाम्पल आ सकता है। उसी तरीके से मस्कुलर फेरिंग्स अभी बताया था तुम्हें, याद रखना बेटा। बेटा खुद ही पढ़ लो फिर, और कुछ नहीं हो सकता तुम्हारा। यहां पे एक घंटे में पूरा चैप्टर ले जाना है, तो समझ गए। तो यहाँ इंग्लिश रीड होनी है, तो इंग्लिश रीड के साथ साथ आपके पास जितना भी बोल रहे हैं इतना ही टाइम है हमारे पास। यहाँ पे बैठ के टाइम खराब मत करो फिर, समझ गए मोहित? आगे चलें। यहां पर देखो मोलस्का में आपके पास एग्जाम्पल के तौर पर है पाइला और ऑक्टोपस। आगे चलें, आगे चलने के बाद हम लोग अगले फाइलम की तरफ बढ़ रहे हैं, और अगला फाइलम हमारे पास क्या है? अगले फाइलम से पहले हमारे पास कुछ एग्जाम्पल है। एग्जाम्पल को देख लो, they are usually dioecious. Dioecious है मतलब ये कैसा होगा? यूनिसेक्सुअल। अब ओविपेरस अंडे देंगे, और इनडायरेक्ट डेवलपमेंट का मतलब यहां पर लार्वल स्टेज देखने को मिलेगी। अगर पाइला की बात करी जाए तो पाइला एप्पल स्नेल इसका दूसरा नाम है, पिंकटाडा पर्ल ऑयस्टर कहते हैं इसे। इसके नाम आपको याद रखने पड़ेंगे, इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है। आप ये कहो कि इसमें कोई रॉकेट साइंस आएगी कि पाइला का दूसरा नाम अच्छे से बता दीजिए, इसे तो पढ़ रहे हो आप, इंग्लिश है, आ जाते हैं लोग फालतू की। सेपिया की बात करी जाए, सेपिया का दूसरा नाम कटल फिश, लॉलिगो स्क्विड, ऑक्टोपस को डेविल फिश कहते हैं, Aplysia sea hare, Dentalium tusk shell और टीनोप्लूरा, वो कीटोप्लूरा, कीटोप्लूरा को हम कहते हैं काइटॉन। इससे ज्यादा कुछ नहीं कर सकते इस वाले चैप्टर में, जितना कर सकते हैं उतना कर रहे हैं। आगे चलें हम लोग, आगे चलने पर हमारे पास है एकाइनोडर्मेटा। एकाइनोडर्मेटा देखो, आप एकाइनोडर्मेटा पर पहुंचे हैं और एकाइनोडर्मेटा के लिए आप मेरे पास एक बात बताइए। एकाइनोडर्मेटा की जब बात करी जाए तो एकाइनोडर्मेटा एक खास बात हम पहले ही बता चुके हैं कि एकाइनोडर्मेटा भी आपके टीनोफोरा की तरह एक्सक्लूसिवली मरीन है।
हमने कहा एक्सक्लूसिवली मरीन में टीनोफोरा था, एक्सक्लूसिवली मरीन में आपको इकाइनोडर्मेटा था, एक्सक्लूसिवली मरीन में आपके पास मेरे एक्सक्लूसिवली मरीन में आपके पास टीनोफोरा है, आपके इकाइनोडर्मेटा है, और एक और नाम था यार, जल्दी से बताओ, भूल रहा हूं मैं, जल्दी से बताओ तुम लोग, तीन बताए थे नाम, Hemichordata, very good Suman Kumari, Hemichordata बिल्कुल सही, हेमिकॉर्डेटा आपके पास टीनो, टीनोफोरा और, और, और इकाइनोडर्मेटा। अब हमने आपसे कहा कि बताओ यहां पर किस तरह का बॉडी लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होगा, ऑर्गन सिस्टम या फिर ऑर्गन लेवल। ऑर्गन सिस्टम यहां पर सिमेट्री, सिमेट्री यहां पर इकाइनोडर्मेटा में याद रखना बायलेटरल होनी चाहिए थी लेकिन नहीं होती, रेडियल होती लेकिन बायलेटरल सिमेट्री पाई जाती है लार्वा में, और लार्वा ज्यादा एडवांस है then the adult, और ऐसी मेटामॉर्फोसिस जिसमें लार्वा ज्यादा एडवांस करेक्टर रख रहा था और एडल्ट आपका प्रिमिटिव करेक्टर रख रहा था, ऐसे मेटामॉर्फोसिस को हम क्या कहते हैं, रेट्रोग्रेसिव मेटामॉर्फोसिस। ऐसे को हम कहते हैं रेट्रो मेटा, रेट्रोग्रेसिव मेटामॉर्फोसिस। यहां पर सीलोम, ट्रू सीलोम है, you coelomate है, यहां पर सेगमेंटेशन एब्सेंट हो गया, सेगमेंटेशन तीन ही जगह देखने को मिला था, एनिलिडा, आर्थ्रोपोडा और कॉर्डेटा। एनिलिडा में ट्रू सेगमेंटेशन एक्सटर्नल और इंटरनल, जबकि एक्सटर्नल सेगमेंटेशन पाए जाएंगे आर्थ्रोपोडा में और इंटरनल सेगमेंटेशन पाया जाता है कॉर्डेटा में, बाकी सब में एब्सेंट होने वाला है। सेगमेंटेशन एब्सेंट है, नोटोकॉर्ड एब्सेंट है, body plan tube within tube है ना। आपको याद रखो यहां पर एक खास फीचर पाया जाता है जिसका नाम है water vascular system. Water canal और वाटर वैस्कुलर सिस्टम में क्या अंतर है? हमने कहा वाटर कैनाल सिस्टम में आपके पास उस वो वाटर कैनाल सिस्टम हेल्प कर रहा था आपका डाइजेशन में, एक्सक्रीशन में, रेस्पिरेशन में, उसके साथ साथ वो गैमीट के ट्रांसफर मतलब रिप्रोडक्शन में भी हेल्प कर रहा था। लेकिन water vascular system digestion, excretion और रेस्पिरेशन तीनों में हेल्प करेगा, लेकिन उसके साथ साथ जो एडिशनल फीचर होगा इसका वो होगा लोकोमोशन। ट्यूब फीट के द्वारा ये लोकोमोशन में भी हेल्प करेगा। बात समझ पा रहे हैं कि नहीं? तो देखो यहां पर इकाइनोडर्मेटा के लिए दीज एनिमल्स, यहां पर बात करें दीज एनिमल हैव एंडोस्केलेटन किसका बना हुआ है? कैलकेरियस ऑसाइकल्स का, इसी वजह से इसे इकाइनोडर्मेटा या स्पाइनी बॉडीड एनिमल कहते हैं। फिर लिखा हुआ है कि ऑल आर मरीन, सारे एक्सक्लूसिवली क्या है? मरीन है, विद ऑर्गन सिस्टम का लेवल ऑर्गेनाइजेशन है। Adult echinoderms are radial symmetrical, यहां पर रेडियल सिमेट्री है किसमें? एडल्ट में, और बट लार्वा कैसा है? बायलेटरल सिमेट्रिकल है। याद रखना 2020 में आया हुआ क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट लाइन। फिर लिखा हुआ दे आर ट्रिप्लोब्लास्टिक, आपको पता है, सीलोमेट एनिमल पता है, डाइजेस्टिव सिस्टम कंप्लीट है, और यहां पर माउथ जो है ना याद रखना लोअर साइड है, वेंट्रल साइड, और एनस जो होता है अपर साइड होता है, डोर्सल साइड। ये important line, digestive system complete, mouth is lower side and anus जो होता है अपर साइड, डोर्सल साइड होगा। The most distinctive feature echinoderms का है वाटर वैस्कुलर सिस्टम, 2012 में आया हुआ क्वेश्चन है ये।
Which help, जो कि हेल्प करेगा लोकोमोशन में, एक्सक्लूसिव फीचर जो कि नहीं पाया जाता वाटर वेस्कुलर सिस्टम में, capture and transport of food, respiration, excretion, ये सब हम आपसे कहें कि भैया यहाँ पर एक्सक्रीटरी सिस्टम तो एब्सेंट है, लेकिन यही आपका वाटर वेस्कुलर सिस्टम एक्सक्रीशन में भी हेल्प करता है। लेकिन अगर कहा जाए एक्सक्रीटरी सिस्टम है तो नहीं है, एक्सक्रीटरी सिस्टम यहाँ पर एब्सेंट है। सेक्सेस सेपरेट है, सेपरेट का मतलब, सेपरेट का मतलब यूनिसेक्सुअल। हमने कहा रिप्रोडक्शन कैसा है, सेक्सुअल, फर्टिलाइजेशन यूजुअली कैसा है, एक्सटर्नल, डेवलपमेंट कैसा है, इनडायरेक्ट, मतलब यहाँ पर लार्वा पाया जाएगा और वो भी लार्वा कैसा, फ्री स्विमिंग लार्वा, ठीक है। एग्जाम्पल एस्टीरियाज, स्टारफिश कहते हैं, इकाइनस, सी अर्चिन और एंटीडोन। एंटीडोन का मतलब सी लिली, कुकुमेरिया, सी कुकुम्बर और Ophiura brittle star. Ophiura brittle star, यही आपका नाम पूछा गया था 2019 में। आप क्या इस बात को समझ पा रहे हैं? एग्जाम्पल देखो इसमें, एग्जाम्पल क्या आप समझ पा रहे हैं कि नहीं? उसके अलावा आपके पास, आपके पास अगला फाइलम है जिसका नाम है हेमिकॉर्डेटा। छोटा सा फाइलम है आपके पास। देखो यार, हेमिकॉर्डेटा आपका दसवां फाइलम है, ये लिखा हुआ हेमिकॉर्डेटा वाज अर्लियर, इसे हम लोगों ने पहले किसमें रख दिया था? पहले हम लोग ने इसे रख दिया था सब phylum of the sub phylum under the Chordata. फिर बाद में पता चला कि हमने इसे सेपरेट किया, क्यों? क्योंकि हम जिसे नोटोकॉर्ड समझ रहे थे वो नोटोकॉर्ड नहीं थी, वो क्या थी? स्टोमोकॉर्ड। और स्टोमोकॉर्ड मतलब जो है ना, जो स्टोमोकॉर्ड होती है वो आपकी स्ट्रक्चर एक्टोडर्मल होती है, जो कि सिमिलर टू नोटोकॉर्ड थी। यही यही हमें पता चला कि भाई हम लोगों को लगता था कि वो नोटोकॉर्ड है, लेकिन वो क्या थी? स्टोमोकॉर्ड। नोटोकॉर्ड मेसोडर्मल होती है, स्टोमोकॉर्ड एक्टोडर्मल ओरिजिन की होती है। आप इस बात को समझे, इसी वजह से इसे निकाल कर कहां रख दिया गया? इसे निकाल कर रख दिया गया नॉन कॉर्डेट में। तभी इकाइनोडर्मेटा तक आपको नॉन कॉर्डेट पहले बोला था, लेकिन यहाँ की लाइन पढ़कर आप याद रखना कि नॉन कॉर्डेट में ही हेमिकॉर्डेट भी आते। आगे देखो लगा this phylum consist of small group, इसमें वॉर्म लाइक एनिमल होते हैं जो कि मरीन वाटर में रहते हैं। बेटा याद रखना, एक्सक्लूसिवली मरीन की बात करी थी। फिर लिखा हुआ विद ऑर्गन सिस्टम के लेवल का ऑर्गेनाइजेशन है, बायलेटरल सिमेट्री है, ट्रिप्लोब्लास्टिक है, सिविल सीलोमेट है, ये पहले ही बताया जा चुका है। फिर बाद में बॉडी सिलेंड्रिकल है, ये इंपॉर्टेंट हो सकता है, and composed of proboscis, collar and trunk. देखो बॉडी इसकी भी तीन पार्टों में बटी है। आर्थ्रोपोडा की बॉडी तीन पार्टों में बटी थी, बोलो हेड, थोरैक्स और एब्डोमेन। हमने आपसे कहा कि भैया आपकी मोलस्का की भी बॉडी तीन पार्टों में बटी थी, नाम बोलो, विसरल, हम्प, मस्कुलर फुट और हेड।
लेकिन इसकी भी बॉडी तीन पार्टों में बटी हुई है, प्रोबोसिस, कॉलर एंड ट्रंक। यहां पर आपकी टेल नहीं होती, याद रखना, यहां पर टेल नहीं होती। प्रोबोसिस जो है ना, ये वाला पार्ट इसी में, प्रोबोसिस में ही यहां पर पाया जाता है आपकी एक्सक्रीटरी वाले, मतलब जो प्रोबोसिस ग्लैंड पाई जाती है यहाँ पर, प्रोबोसिस में जो एक्सक्रीशन में हेल्प करती है, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, आपको यहाँ पर आपको ये गिल्स देखने को मिलेंगे, ठीक है। और यहीं पर ये आपको स्टोमोकॉर्ड देखने को मिल रही है, स्टोमोकॉर्ड। और ये ट्रंक है, ये ट्रंक है, ये ओपनिंग है, लेकिन यहाँ पर टेल नहीं है, याद रखना, यहाँ पर टेल नहीं है। आगे सर्कुलेटरी सिस्टम या ओपन टाइप है, याद करो एंथे, एंथे नाम लिया था कि नहीं, Arthropoda, non cephalopod, Mollusca, Tunicata, Hemichordata और यू, you Echinodermata. Hemichordata में कैसा respiratory system, open type, sorry circulatory system. Respiration takes place by through gills. Respiration किससे होगा, गिल्स के थ्रू। एक्सक्रीटरी जो ऑर्गन है वो प्रोबोसिस ग्लैंड है, कौन से पार्ट में पाया जाएगा, प्रोबोसिस वाले पार्ट में। उसके अलावा सेक्सेस कैसे सेपरेट, मतलब यूनिसेक्सुअल होंगे। उसके अलावा फर्टिलाइजेशन कैसा होगा, एक्सटर्नल, और डेवलपमेंट कैसा, इनडायरेक्ट, मतलब इसमें लार्वा होने वाला है। और यहां पर देखो एग्जाम्पल क्या है, ब्लैनोग्लॉसस और सैकोग्लॉसस, दोनों को हम कह सकते हैं टंग वॉर्म। क्या कह सकते हैं, टंग वॉर्म, याद रहेगा। बोलो बच्चा लोग, इसे क्या बोलेंगे, टंग वॉर्म। कोई प्रॉब्लम? Very good. आगे हम लोग अब हेमिकॉर्डेटा के बाद अगले फाइलम पर चल रहे हैं और अगला फाइलम है हमारे पास कॉर्डेटा। कॉर्डेटा के बारे में बात करी जाए तो कॉर्डेटा को किस हिसाब पर हमने कहा कि कॉर्डेटा में है, तो हमने कहा कॉर्डेटा को बांटा गया था उसके प्रेजेंस कैरेक्टरिस्टिक फीचर नोटोकॉर्ड के बेस पर। नोटोकॉर्ड डोर्सल थी, सॉलिड थी, मीजोडर्मल ओरिजिन की थी, सिंगल थी। तो हमने आपसे कहा नोटोकॉर्ड डोर्सल है और डोर्सल के साथ साथ हॉलो नर्व कॉर्ड और पेयर्ड फेरेंजियल गिल स्लिट्स। यहां पर नर्व कॉर्ड हॉलो है, पेयर्ड फेरेंजियल गिल स्लिट्स हैं, बायलैटरल सिमेट्री, ट्रिप्लोब्लास्टिक सीलोमेट और सीलोमेट और organ level, organ system level का ऑर्गेनाइजेशन है। They passes post anal tail, important important important. यहां पर खास बात यह है कि पोस्ट एनल टेल का पाया जाना कॉर्डेट का करेक्टर था, क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम का पाया जाना मतलब कॉर्डेट का करेक्टर, लेकिन इन एक इन्वर्टिब्रेट में भी है। आपने हमसे कहा प्रेजेंस ऑफ कंपैरिजन की बात करी जाए तो कंपैरिजन को देख लो गौर से, कंपैरिजन को गौर से देख लेना, यहीं से क्वेश्चन भी आया हुआ है। नोटोकॉर्ड यहाँ पर कॉर्डेट में प्रेजेंट है, नोटोकॉर्ड कहाँ प्रेजेंट है आपके प्र-, मतलब कॉर्डेट में, लेकिन यहाँ पर नॉन कॉर्डेट में एब्सेंट है, जिसे हम लोगों ने स्टोमोकॉर्ड को नोटोकॉर्ड समझ लिया था हेमिकॉर्डेट में, जब हम समझ गए तो उसे बाहर कर दिया भाई।
आगे देखो यहां पर लिखा हुआ है central nervous system is dorsal और हॉलो एंड सिंगल। आप देखो कॉर्डेटा में अभी तक नर्वस सिस्टम जो था सेंट्रल नर्वस सिस्टम वेंट्रल था, सॉलिड था और डबल था। फिर यह बदल गया किसमें? यह बदल गया सेंट्रल नर्वस सिस्टम, मतलब जो नर्व कॉर्ड थी अब जो आगे बदल जाएगी वो बदल जाएगी सीएनएस, मतलब जो है ना वो आपका सीएनएस बदल जाएगा ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड में। किसमें बदल जाएगा? ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड में। मतलब वो कौन सा साइड हो जाएगा? डोर्सल साइड, हॉलो हो जाएगा और सिंगल हो जाएगा। फेरिंग्स क्या है यहाँ पर? फेरिंग्स परफोरेटेड होंगी और गिल स्लिट्स पाए जाएंगे। यहां पर गिल स्लिट्स नहीं थे। हार्ट जो था, हार्ट वेंट्रल साइड, और यहां पर नॉन कॉर्डेट में अगर पाया जा रहा था तो वो डोर्सल साइड था। पोस्ट एनल टेल का पाया जाना कॉर्डेट का करेक्टर है, जबकि यहां पर देखने को नहीं मिली थी। तभी हमने कहा था कि हेमी कॉर्डेटा में वो ट्रंक है, टेल नहीं है, याद रखना। आगे चलें, आगे चलने के बाद हमने कहा कि आपको अगर इसके डिवीजन की बात की जाए तो फाइलम कॉर्डेटा को दो पार्टों में बांटा गया। सबसे पहले एक को हमने बोला एक क्रेनिएटा प्रोटोकॉर्डेटा और दूसरे को हम बोला क्रेनिएटा जिसे हम कहते हैं you Chordata. सबसे पहले हमने एक क्रेनिएटा की बात करी तो उसमें तो दो फाइलम आए, एक यूरोकॉर्डेटा और दूसरा आया सिफेलोकॉर्डेटा। यूरोकॉर्डेटा के एग्जाम्पल एसिडिया, साल्पा और डोलियोलम है। सर यूरोकॉर्डेटा का फीचर क्या है? नोटोकॉर्ड पाई तो जाती है लेकिन सिर्फ टेल ऑफ the मतलब लार्वा के टेल में पाई जाती है। लेकिन अगर मैं सिफेलोकॉर्डेट की पाई बात करूं तो ये नोटोकॉर्ड जो है हेड टू टेल तो पाई जा रही, लेकिन भाई साहब ये हेड टू टेल तो है लेकिन ये नोटोकॉर्ड थ्रू आउट लाइफ भी प्रेजेंट है, लेकिन ये आपके वर्टिब्रल कॉलम में नहीं पाई जा रही, मतलब ये वर्टिब्रल कॉलम में नहीं बदल रही। तो हम आपसे ये कह सकते हैं सिफेलोकॉर्डेटा में ब्रोंकियोस, ब्रोंकियोस्टोमा है, एम्फियोक्सिस है और लेंसलेट है। आगे क्रेनिएटा की बात करी जाए तो क्रेनिएटा का मतलब जो है यूरोकॉर्डेटा, यूरोकॉर्डेटा का सब फाइलम जिसका नाम है वर्टिब्रेटा। वर्टिब्रेटा को दो पार्टों में बांटा गया कि भैया वहां पर माउथ में जॉ है या नहीं है। हमने कहा अगर माउथ में जॉ नहीं है तो एक ग्नैथोस्टोमेटा, और अगर है तो ग्नैथोस्टोमेटा। और फिर जॉ वाले को हमने ग्नैथोस्टोमेटा को दो सुपर क्लास में बदला, एक पाइसिस और दूसरा टेट्रापोडा। पाइसिस जिसमें लोकोमोटरी स्ट्रक्चर के तौर पर फिन्स थे और टेट्रापोडा जिसमें लिम्स थे। हमने कहा पाइसिस में एग्जांपल आ गया कॉन्ड्रेक्थिस और ऑस्टियक्थिस। और जबकि अगर मैं बात करूं टेट्रापोडा की तो एम्फीबिया, रेप्टाइल्स, बर्ड्स और मैमल्स। आपको यह याद रखना पड़ेगा ये दोनों पाइसिस और टेट्रापोडा सुपर क्लास है, जबकि उसके अंदर के मेंबर कॉन्ड्रिक्थिस, ऑस्टियक्थिस, या फिर बात करी जाए एम्फीबिया, रेप्टाइल्स, बर्ड्स और मैमल, ये क्लास है। ठीक है, वर्टिब्रेटा जो है वो सब डिवीजन है, हम कहेंगे सब फाइलम है। ठीक है, और उसका जो फाइलम हम कह सकते हैं उसे हम कह सकते हैं you Chordata, Chordata का ही डिवीजन है वो। तो you Chordata उसका डिवीजन हमने कहा वर्टिब्रेटा, वर्टिब्रेटा को दो पार्टों में बांटा, जॉ है या नहीं है।
तो ग्नैथोस्टोमेटा और एग्नैथोस्टोमेटा, एग्नैथोस्टोमेटा जिसमें जॉ नहीं थे उसका एग्जाम्पल था साइक्लोस्टोम्स। फिर ग्नैथोस्टोमेटा को दो पार्टों में बांटा, दो सुपर क्लास में, पाइसेस और टेट्रापोडा। फिन्स हैं तो पाइसेस, पानी में रहेंगे कॉन्ट्रैक्टिस और ऑस्टिक्थिस, कार्टिलेजिनस फिश और बोनी फिश। और जबकि सुपर क्लास आपका दूसरा हो गया जिसका नाम है टेट्रापोडा, एम्फीबिया से लेकर आपके मैमल्स तक। कोई प्रॉब्लम बेटा? जल्दी से बोलो, कोई प्रॉब्लम? कोई प्रॉब्लम? अब देखो हम आपसे ये कहेंगे कि साइक्लोस्टोमेटा, कॉन्ड्रिक्थिस और ऑस्टिक्थिस को तीनों को एक साथ कंपेयर कर लें। तीनों को क्या कर लें? एक साथ कंपेयर कर लें। और एक साथ कंपेयर अगर करेंगे तो आप समझना तीनों को एक साथ कंपेयर कर रहे हैं। कितने पॉइंट्स को लेकर हम कंपेयर करेंगे? 12 पॉइंट को लेकर कंपेयर करेंगे। आप लोग भी देखना, अगर मैं आपसे कहें कि साइक्लोस्टोमेटा की बात करी जाए तो वो फ्रेश वाटर में स्पॉनिंग करता है, लेकिन वो रहता मरीन वाटर में। हमने कहा स्पॉनिंग करने, अंडे देने कहां जाता है? फ्रेश वाटर में, लेकिन वो होता क्या है? मरीन वाटर। लेकिन कॉन्ड्रिक्थिस मरीन वाटर में रहती है और ऑस्टिक्थिस मरीन वाटर और फ्रेश वाटर दोनों में रहती है। क्या यहां तक कोई दिक्कत? तीनों बातें बताओ। हमने हाँ एनाड्रोमस माइग्रेशन, बिल्कुल सही बात। हमने कहा कि अगर एनाड्रोमस माइग्रेशन का मतलब ये एक कैटाड्रोमस और एक anadromous, anadromous migration marine water से कहां चला जाए? फ्रेश वाटर में। और फ्रेश वाटर से सी वाटर में अगर आ जाए तो उसे हम कहते हैं कैटाड्रोमस माइग्रेशन। तो ये यहां पर क्या कर रहा है? यहां पर वो कर रहा है आपका फ्रेश वाटर, सी वाटर से fresh water migration anadromous. Very good. तो आप देखो यहां पर बात करी जाए बॉडी की तो आपकी एलोंगेटेड बॉडी होती है साइक्लोस्टोम्स की, जबकि कॉन्ड्रिक्थिस की बॉडी स्ट्रीमलाइंड है। उसके साथ साथ स्ट्रीमलाइंड बॉडी ही पाई जाती है ऑस्टिक्थिस की भी। लेकिन sucking suctorial circular mouth are found in the cyclostomes, जबकि अगर मैं कहूं वेंट्रल माउथ, वेंट्रल माउथ मतलब lower side, ventral mouth with jaw, तो हमने आपसे कहा वो कॉन्ड्रिक्थिस है, जबकि टर्मिनल माउथ विद जॉ तो ये होगा ऑस्टिक्थिस मतलब बोनी फिश। तीनों को हम कंपेयर कर रहे हैं एक एक करेक्टर को लेकर। हमने कहा एंडोस्केलेटन की बात करते हैं तो कार्टिलेजिनस एंडोस्केलेटन आपका साइक्लोस्टोम्स में भी, कार्टिलेजिनस फिश मतलब कॉन्ड्रिक्थिस में भी, लेकिन ये स्केलेटन एंडोस्केलेटन बोनी हो जाता है आपके ऑस्टिक्थिस में। एक्सोस्केलेटन की बात करी जाए तो एक्सोस्केलेटन एब्सेंट होता है साइक्लोस्टोम्स में। साइक्लोस्टोम्स में एक्सोस्केलेटन क्या है? एब्सेंट। उसके अलावा अगर मैं एक्सोस्केलेटन की बात करूं तो प्लेकॉइड स्केल से बना हुआ है, प्लेकॉइड स्केल से बना होता है कॉन्ड्रिक्थिस में आपका, मतलब हम बात करें कार्टिलेजिनस फिश में, जबकि साइक्लॉइड और टीनॉइड स्केल का एक्सोस्केलेटन बना होता है किसमें? आपका ऑस्टिक्थिस में। गिल स्लिट्स की बात करी जाए, 6 से 15 gill slits are found in the cyclostomes, जबकि 5 से 7 pair gill slits are found in the कॉन्ड्रिक्थिस। और अगर बात करी जाए फोर पेयर गिल स्लिट्स की तो आंसर होता है ऑस्टियथिस। गिल स्लिट्स के बाद एयर ब्लैडर की बात करी जाए तो एयर ब्लैडर बताओ, एयर ब्लैडर एब्सेंट होगा किसमें? साइक्लोस्टोम्स में। एयर ब्लैडर एब्सेंट होता है कॉन्ड्रिक्थिस में भी, लेकिन एयर ब्लैडर प्रेजेंट होता है बोनी फिश में। तभी कहा गया था कि भैया मेराइन फिश को लगातार लगातार चलते फिरते रहना पड़ता है सिंकिंग को अवॉइड करने के लिए, कहीं डूब ना जाए। आगे हमने कहा कि भैया बताओ कौन कोल्ड ब्लडेड है, हमने कहा तीनों कोल्ड ब्लडेड है, और कोल्ड ब्लडेड के लिए टर्म यूज करते हैं पोइकिलोथर्म्स। अगर मैं बात करूं चैम्बर्ड ऑफ हार्ट की, तो तीनों में टू चैम्बर्ड हार्ट है, एक ऑरिकल और एक वेंट्रिकल है। तीसरा फीचर अगर मैं तुमसे पूछूं यूनिसेक्सुअल की, तो बताओ यूनिसेक्सुअल और बाइसेक्सुअल साइक्लोस्टोम्स में, यूनिसेक्सुअल में लैम्प्रे और बाइसेक्सुअल में हैगफिश, बाकी कार्टिलेजिनस और बोनी फिश दोनों यूनिसेक्सुअल है। फिर से सुनो, यूनिसेक्सुअल और बाइसेक्सुअल टर्म साइक्लोस्टोम्स में है, जबकि कार्टिलेजिनस और बोनी फिश दोनों यूनिसेक्सुअल है। साइक्लोस्टोम्स में यूनिसेक्सुअल है आपका लैम्प्रे और बाइसेक्सुअल है हैगफिश। अब बात करते हैं फर्टिलाइजेशन की तीनों में। फर्टिलाइजेशन बताइए एक्सटर्नल, इंटरनल, एक्सटर्नल। पहले वाला साइक्लोस्टोम्स में एक्सटर्नल, फिर आपके कॉन्ड्रिक्थिस में इंटरनल, और फिर उसके बाद जो फर्टिलाइजेशन है वो कैसा होगा, एक्सटर्नल होने वाला है। उसके बाद डेवलपमेंट की बात करने वाले हैं। डेवलपमेंट इनडायरेक्ट और डायरेक्ट दोनों तरह का साइक्लोस्टोम्स में, जबकि डायरेक्ट डेवलपमेंट बचे हुए दोनों में कॉन्ड्रिक्थिस और ऑस्टिक्थिस में। तो सवाल आता है कि साइक्लोस्टोम्स में इनडायरेक्ट और डायरेक्ट डेवलपमेंट दोनों होता है, तो किसमें इनडायरेक्ट और किसमें डायरेक्ट? तो इनडायरेक्ट पाया जाता है लैम्प्रे में और डायरेक्ट पाया जाता है हैगफिश में। इन तीनों पॉइंट को मैं दोबारा से बोलना चाहता हूं, यूनिसेक्सुअल और बाइसेक्सुअल दोनों हैं साइक्लोस्टोम्स में। हमने आपसे कहा कि फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल है साइक्लोस्टोम्स में, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट दोनों डेवलपमेंट है साइक्लोस्टोम्स में, लेकिन डेवलपमेंट में direct development hagfish, indirect lamprey, और जबकि यूनिसेक्सुअल में आपके लैम्प्रे और बाइसेक्सुअल में हैगफिश। बात समझ आई या नहीं आई? इन तीनों को हमने एक साथ क्या कर लिया है, एक साथ कंपेयर कर लिया है। एक से बार दोबारा भी एक बार पूरा चार्ट बना लेना आप लोग, इजिली आपको पूरे तीनों एक साथ समझ आ जाएंगे। ठीक है बेटा, बोलो बेटा, एक साथ तीनों समझ आ जाएंगे। अब देखो यहां पर, यहां पर जल्दी से मैं एनसीईआरटी को भी देख लेते हैं। एनसीईआरटी में क्या लिखा हुआ है? एनसीईआरटी में यूरोकॉर्डेट और प्रोटोकॉर्डेट के बारे में है।
और उसके बाद आपके पास वर्टिब्रल कॉलम से लेकर आप यहाँ पर देखो आ जाएँगे तो हमने कहा था जो डिवीज़न अभी मैं बात कर रहा था, डिवीज़न में एग्नाथा और ग्नाथोस्टोमेटा, फिर सुपर क्लास पाइसिस टेट्रापोडा, फिर यहाँ पर यहाँ पर आप देखो कॉन्ट्रिक्टिस ऑस्ट्रिक्टिस और टेट्रापोडा में एम्फीबिया, रेप्टाइल्स, एव्स और मैमल्स। अगर मैं एग्नाथा की बात करूँ तो साइक्लोस्टोम्स। अब हमने क्या किया है कि इन्हीं साइक्लोस्टोम्स, आप गौर करो कि इन्हीं साइक्लोस्टोम्स को साइक्लोस्टोम्स को, कॉन्ट्रेक्टिस को, ऑस्टिक्टिस को एक साथ कंपेयर कर लिया है, ठीक। उसके बाद, इसके बाद हम लोग सीधे चलेंगे आपके पास, आपके पास सीधे हम जो लोग चलेंगे सुपर क्लास पर, और इसके एग्जाम्पल आप लोग देख लीजिएगा, टाइम कम हो गया है बस। अगर मैं बात करूँ एम्फीबिया की, तो एम्फीबिया के बारे में कुछ बेसिक बातें आपको समझनी पड़ेंगी। एम्फीबिया नाम जो है ना इंडिकेट कर रहा है कि वो डुअल लाइफ गुजारता है। उसके अलावा amphibia can be live in aquatic as well as terrestrial habitat. इसमें बॉडी जो होती है हेड और ट्रंक में बटी होती, टेल नहीं होती। लेकिन ऐसा एम्फीबिया जो टेल्ड एम्फीबिया है, नाम होता है सेलामेंडर। सेलामेंडर टेल्ड एम्फीबिया है। आगे यहाँ पर क्या होगा, टेल जो होगी प्रेजेंट होगी कुछ में, एम्फीबिया स्किन मॉइस्ट होगी विदाउट स्केल, आई होंगे, हैव आईलेड होंगे और टिम्पैनम दर्शाएगा ईयर्स को। एलिमेंट्री कैनाल भी होगी, यूरिनरी ब्लैडर, रिप्रोडक्टिव ट्रैक, और जो ये तीनों एलिमेंट्री कैनाल, यूरिनरी ट्रैक एक कॉमन चैम्बर में ओपन होगा और उसे हम कहेंगे क्लोएका, जो कि ओपन होगी बाहर के side. Respiration by the gills, lungs और थ्रू द स्किन. गिल्स के द्वारा होने वाले रेस्पिरेशन को ब्रैंकियल, लंग्स के द्वारा होने वाले रेस्पिरेशन को हम पल्मोनरी, और स्किन के द्वारा होने वाले रेस्पिरेशन को हम क्यूटेनियस कहते हैं। हार्ट इसका थ्री चैम्बर्ड होता है, दो ऑरिकल एक वेंट्रिकल, आप पढ़ोगे आगे। फिर लिखा हुआ these are cold blooded animal, मतलब पोइकिलोथर्म्स है। सेक्सेस यहाँ पर सेपरेट है, मतलब यूनिसेक्सुअल है। फर्टिलाइजेशन यहाँ पर एक्सटर्नल है और ये ओवीपेरस, और डेवलपमेंट इसका इनडायरेक्ट है, मतलब इसके पास लार्वा है। और इसके लार्वा का नाम बताओ सब लोग, इसके लार्वा का नाम बताओ जल्दी से। इसके लार्वा का नाम टेडपोल लार्वा होता है। इसके लार्वा का नाम क्या होता है? टेडपोल। एम्फीबिया के बाद रेप्टाइल्स। एग्जाम्पल देख लो, एग्जाम्पल क्या है यहाँ पर। एग्जाम्पल की अगर मैं बात करूँ तो एग्जाम्पल देख लेना, बुफो, राना टिग्रीना, हाइला, हाइला को ट्री फ्रॉग कहते हैं, याद रखना। सेलामेंडर का नाम याद रखने की जरूरत नहीं, सेलामेंडर ही है। इक्थायोफिस, इक्थायोफिस इंपॉर्टेंट, लिम्बलेस एम्फीबिया। आपसे पूछा जाए ऐसा कौन सा एम्फीबिया है जो लिम्बलेस है, तो इक्थायोफिस। ऐसा कौन सा एम्फीबिया जिसके पास टेल है, आंसर होगा सेलामेंडर। आगे चलें, आगे चलने के बाद आपके पास रेप्टाइल्स दिए हुए हैं। रेप्टाइल की बात करें जाए, रेप्टाइल का नाम किस वजह से रेप्टिलिया पड़ा है? क्योंकि ये लोग क्रीपिंग और क्रॉलिंग करते हैं। क्रीपिंग और क्रॉलिंग की वजह से, इनके लोकोमोशन की वजह से इसी का नाम आपका पड़ा है रेप्टिलिया। इसकी बॉडी जो होती है कवर्ड होती है ड्राई एंड कॉर्निफाइड स्किन से। एपिडर्मल स्केल और स्क्यूट्स पाए जाते हैं। They do not have external ear opening. यहां पर टिम्पैनम रिप्रेजेंट करता है ईयर को। यहां पर लिम्स अगर प्रेजेंट है तो वो दो पेयर होते हैं। हार्ट इसका यूजली थ्री चैम्बर्ड होता है। जनरली हमने कहा था थ्री चैम्बर्ड है, दो जनरली अगर, अगर बात करी जाए तो साढ़े तीन चैम्बर्ड बोलते हैं इसे। वेंट्रिकल आपके आधे सेप्टम के साथ होता है। तो आप देखो, लेकिन आपके पास एक ऐसा रेप्टाइल भी होता है जिसमें फोर चैम्बर्ड हार्ट होता है, जिसका नाम होता है क्रोकोडाइल। क्रोकोडाइल हमसे तीन फीचर को शेयर करता है। हमने कहा क्रोकोडाइल में थीकोडॉन्ट दांत होते हैं। क्रोकोडाइल की अगर मैं बात करूं तो क्रोकोडाइल की बात करें फोर चैम्बर्ड हार्ट होता है। क्रोकोडाइल की अगर एक और बात करें तो एक और फीचर होता है जिसमें हमने कहा कि क्रोकोडाइल को मस्कुलर डायाफ्राम पाया जाता है। आप देखो रेप्टाइल्स आर पोइकिलोथर्म्स, मतलब कोल्ड ब्लडेड होते हैं। स्नेक और लिजर्ड अपनी स्किन को शेड कर देते हैं, है ना। और सेक्सेस यहां पर सेपरेट है, फर्टिलाइजेशन इंटरनल है। ओविपेरस डेवलपमेंट और डायरेक्ट डेवलपमेंट है, लार्वा नहीं है। एग्जाम्पल चिलोन, टेस्टुडो, कैमेलियन जिसे हम ट्री लिजर्ड करते हैं, इंपॉर्टेंट है भाई साहब, ट्री लिजर्ड का नाम इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा कैलोर्स जिसे हम गार्डन लिजर्ड कहते हैं, और क्रोकोडाइलस क्रोकोडाइल, ये 2012 का क्वेश्चन है। टिम्पैनम और आपके स्केल और स्क्यूट पर 2012-13 का क्वेश्चन है। Wall lizard, Hemidactylus, poisonous snake, snake, Naja bungarus जिसे हम करेत कहते हैं, और वाइपेरा, आप देख लेना, ठीक है बेटा लोग। आगे, आगे हमारे पास एव्स है। एव्स, एव्स के बारे में आप कुछ बातें जानो। यहाँ पर एव्स के लिए लिखा हुआ है, इसमें जो एक्सोस्केलेटन है वो फेदर से बना हुआ फेदर पाए जाते हैं। उसके अलावा कुछ फ्लाइटलेस बर्ड्स भी होती हैं जिसका नाम है ऑस्ट्रिच है, याद रखना यहाँ पर। पजेस बीक पाई जाती है यहाँ पर, चोंच, और fore limb modified into wings. Fore limb किसमें बदल गए? विंग्स में बदल गए। यहां पर लिखा हुआ hind limbs generally have scales और मॉडिफाई हो जाते हैं वॉकिंग के लिए, स्विमिंग के लिए और किसी चीज को पकड़ने के लिए, मतलब किसी ट्री ब्रांच को पकड़ने, क्लैस्पिंग के लिए। स्किन ड्राई होती है विदाउट ग्लैंड, लेकिन एक ग्लैंड पाई जाती है जिसका नाम होता है ऑयल ग्लैंड, जो कि बेस ऑफ टेल पर पाई जाती है, इसी को हमने प्रीन ग्लैंड भी बोलते हैं। एंडोस्केलेटन फुल्ली ऑसिफाइड होता है, मतलब बोनी होता है, और लॉन्ग बोन्स में एयर कैविटी पाई जाती है, वजन को कम रखने के लिए उड़ने में हेल्प करेगी, और उसी को हम कहते हैं न्यूमैटिक कैविटी को, और ऐसी बोन को हम न्यूमैटिक बोन कहेंगे। डाइजेस्टिव ट्रैक्ट बर्ड्स में एडिशनल चैम्बर होते हैं जिसे हम क्रॉप और गिजर्ड कहते हैं। क्रॉप में फूड स्टोर होता है, गिजर्ड में ग्राइंड किया जाता है। Heart is completely four chambered है। They are warm blooded homeothermous, मतलब हमने कहा होम्योथर्म से अपने बॉडी टेम्परेचर को रेगुलेट रख लेते हैं और they are able to maintain constant body temperature. Respiration किसके द्वारा करेंगे? लंग्स के द्वारा करेंगे। रेस्पायरेशन करेंगे लंग्स के द्वारा, और रेस्पायरेशन लंग्स के द्वारा करेंगे। एयर सैक्स यहाँ पर प्रेजेंट होते हैं जो कि लंग्स सप्लीमेंट के तौर पर काम करते हैं, सप्लीमेंट की तरह मतलब जो है ना जुड़े होते हैं। यहाँ पर बात करी जाए सेक्सेस सेपरेट हैं और फर्टिलाइजेशन इंटरनल है। फर्टिलाइजेशन क्या है? इंटरनल। और ओविपेरस है एंड डेवलपमेंट इज डायरेक्ट। आपका एग्जाम्पल यहाँ पर देख लेना, कोर्वस, क्रो, कोलंबा, पिजन, आपका Psittacula, parrot, Struthio, ostrich, Pavo, peacock, Antedon, penguin, Neophron, vulture. आपको ये सब देखना पड़ेगा। आगे आपके पास मैमेलिया क्लास, आखिरी क्लास। हमने कहा मैमेलिया क्लास के कुछ फीचर हैं जिसमें हमने आपसे कहा बॉडी पर हेयर का पाया जाना, आपके पास हेट्रोडॉन कंडीशन का पाया जाना, ईयर पिन्ना का पाया जाना, और हमने कहा बॉडी हेयर का पाया जाना, ये सब मैमेलियन करेक्टर हैं। ये आपको सबसे ज्यादा वैरायटी में आपको देखने को मिल सकते हैं, वैरायटी ऑफ हैबिटाट्स आपको देखने को मिल सकते हैं। Polar ice cap, desert, mountains, forest, grassland और डार्क केव्स में पाए जा सकते हैं। हमने आपसे ये कहा कि इसमें यूनिक मैमेलियन कैरेक्टर होते हैं जिसमें मिल्क प्रोड्यूसिंग ग्लैंड जिसका नाम है मैमरी ग्लैंड, दूसरा by which young ones nourish मतलब अपना नरिशमेंट लेगा, two pair of limbs adaptive for walking, running, climbing, burrowing मतलब गड्ढा खोदने के लिए, स्विमिंग उड़ने के लिए, फ्लाइंग मतलब आपको उड़ने के लिए, स्विमिंग तैरने के लिए। द स्किन जो होगी इनकी, जो स्किन है उस पर हेयर पाए जाएँगे। अभी कहा था स्किन क्या पर, स्किन पर क्या होंगे? हेयर, और स्किन पर हेयर पाए जाएँगे। और यूनिक फीचर होता है ये आपके मैमल्स का, एक्सटर्नल ईयर पर पिन्ना पाया जाएगा। आपको different type of teeth present होंगे, जो में हेट्रोडॉन कंडीशन होगी, हार्ड फोर चैम्बर्ड ही होगा, होम्योथर्मस होंगे मतलब बॉडी टेम्परेचर को रेगुलेट रख लेंगे, रेस्पिरेशन बाय द लंग्स होगा, पल्मोनरी। फिर बाद में सेक्सेस क्या होंगे? सेपरेट होंगे, फर्टिलाइजेशन यहाँ पर इंटरनल होने वाला है। There are viviparous and few exception, uh, development होगा इसका डायरेक्ट, कुछ एक्सेप्शन होते हैं। इसके एग्जाम्पल आपको एज इट इज देखने पड़ेंगे। आप देखिए ऑर्निथोरिंकस पहला ऐसा आपको मैमल जो यहाँ पर एग्जाम्पल दिया जो कि ओविपेरस है, बाकी जितने भी एग्जाम्पल हैं सब विविपेरस हैं। कैमेलस, कैमल, कैमल, मकाका, मकाका आपका मंकी होगा, आपके Macropus kangaroo, Pteropus flying fox, और उसके अलावा Canis dog, Felis cat, Elephas elephant, Rattus rat, उसके अलावा इक्वस हॉर्स, डॉल्फिनस, ये सारे एग्जाम्पल देख लीजिएगा।
बाकी आपको यहाँ पर अब क्या बचा हुआ है, एक टेबल बची हुई है, और उस टेबल को अगर आप गौर से देखेंगे तो वो आपके पास वही सारे फीचर्स होंगे जो आपको लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन से लेकर नोटोकॉर्ड की बात की गई। सिर्फ यहाँ पर कुछ फीचर बढ़ जाएँगे, जैसे रेस्पिरेटरी सिस्टम की शुरुआत कहाँ हो रही, रेस्पिरेटरी सिस्टम की शुरुआत हो रही आर्थ्रोपोडा में। हमने कहा सर्कुलेटरी सिस्टम की शुरुआत कहाँ से हो रही, तो आंसर होगा एनालिडा से। इस वाले पूरे चैप्टर में हमने आपको वो सारी चीजें जल्दी से करा दी हैं जो आपके लिए जरूरत है। देखो बेटा, जितना एक घंटे में आपसे हो सकता है हमसे वो मैं पूरा कर रहा हूं, उसके अलावा आपको यहां पर मैं ज्यादा और इससे ज्यादा कुछ नहीं कर सकता, ठीक है। अगर इस चैप्टर को पढ़ना बा, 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 बाकी भी इस चैप्टर में बहुत ज्यादा कुछ है नहीं पढ़ने को। आगे हम लोग जो है ना यहां पर इस चैप्टर को खत्म किए हैं और आगे कल आपको इसके पीवाईक्यूज हो जाएँगे, जो भी हो फिर आगे हम लोग मिलेंगे किसी और चैप्टर के साथ, टाइम लेंगे थोड़ा सा, तब और डिटेल में बात करेंगे, ठीक है। तब तक के लिए धन्यवाद।